चलो गाइस सेटल अप क्विकली। इधर और उधर इतनी जगह खाली है यार, कुछ तो एडजस्ट करो, ऐसा मत करो यार। Guys those who are coming right side में, राइट साइड में उधर भी जगह खाली है, वो बीच में, इधर फर्स्ट साइड में। Good morning everyone. Yes, जितने लोग ऑनलाइन ऑफलाइन कनेक्टेड है भाई, सिर्फ जो भी भाई सुनना, तू कैमरे के पास बैठा है, इस साइड आ जा, वो गलती से भी हिलाना तो पूरा गेम हट जाएगा, सिर्फ इस साइड आ जा। एंड मेक श्योर उधर जितने भी लोग उसके आजू बाजू में बैठे हो, मतलब गलती से भी वो नहीं हिलना चाहिए। वो पीछे रख, पीछे रख, पीछे रख। सुना, ये वापस गया। ओके डन। रितेश भाऊ चालू करो, चालू करो, बंद करो, चालू करो। मैं आज नहीं नहीं यार ऐसा मत कर। हाँ चलो, I am sure it is done, let's get started. Okay अच्छा, गुड मॉर्निंग। हाँ हाँ हाँ, तो कैसा रहा आप सबका कल का पहला दिन? कल बहुत जोश था। मैं आपको बताऊं आप लोग का दिन कैसा रहा होगा। कुछ लोग, कुछ लोग क्या कर रहे होंगे मालूम है? घर पे गए, सिर्फ बेड दिखा, एंड बेड वाज लाइक आ जा मेरा बच्चा, इतनी मेहनत नहीं करते, आ जा। जो सोए हैं सीधा सुबह उठे हैं। कुछ तो आ, कुछ तो सबसे पहले बाहर जा करके हाँ ऐसे इंसान है ये लोग, छोड़ते नहीं है। कुछ को समझ में आया होगा भाई अपन बहुत गलत जगह आ गए, ये, ये क्या है, ये ऐसा थोड़ी ना होता है। कुछ लोगों को एकदम पहले दिन ही सीरियसनेस आ गया होगा, नहीं नहीं अपन पहले दिन से पढ़ेंगे, तेरा भाई, तेरा भाई फर्स्ट अटेम्प्ट में रैंक लाएगा, ठीक है, यू नो ऐसा होता है। पहले दिन तो कुछ लोग अपने घर में कॉल करके, बेटा कैसा गया लेक्चर? हाँ मम्मी। खाना खाया? हाँ मम्मी। और इतना उदास क्यों है? कुछ नहीं मम्मी। <laughs> अभी क्या है, अपन बता भी नहीं सकते कि अपने साथ हो क्या रहा है। <laughs> यस, पहली बार उनको समझ में, पहली बार तुम सबको समझ में आया होगा कि फाउंडेशन में जितना कंटेंट था उसका 10 टाइम्स यहां पे ऑलरेडी है। यस, बट एक बात समझ के रखो, everything will go on and it will work. चलो <laughs> आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, मेरे ध्यान में आ रहा है। कल हम लोगों ने कुछ पढ़ा था, लेट्स रिवाइज। बोलो हाँ। अच्छा, कितने लोग ऐसे हैं, प्लीज एक बार हाथ उठाओ जो कल नहीं थे आज हैं, कल नहीं थे आज हैं। ओके ओके ठीक है बेटा, डरना मत, मतलब यहां सब देख के डरना मत। चलो let us start, let us start. आपको अगर याद हो, मुझे याद आ रहा है, हाँ, who is the father of income tax? Sir James Wilson. पहली बार फुल फ्लेजेड में एक्ट आया था इन द ईयर 1922। फिर आपको अगर याद हो तो आजादी के बाद एक्ट बना था in the year 1961। Everybody please participate. Yes okay. इसके बाद हम लोगों ने देखा था कि भैया Income Tax एक्ट है। ओके, सो ये जो एक्ट है इसके अंदर में कितने सेक्शन है? 298। कितने शेड्यूल है? 14 schedule. Is the act applicable to whole of India? Yes, the act is applicable to whole of India. What are the components of income tax? मतलब income tax के साथ क्या सिर्फ एक्ट पढ़ना पड़ेगा या रूल्स भी पढ़ने पड़ेंगे? क्या नोटिफिकेशन भी पढ़ना पड़ेगा? क्या सर्कुलर भी पढ़ना पड़ेगा? क्या केस लॉ भी पढ़ना पड़ेगा? अरे हाँ भाई हाँ, यस। ऐसी चीज which is a communication of any change is called as circular notification. Yes. अच्छा, इंटरनल कम्युनिकेशन ऑफ डिपार्टमेंट के लिए circular. All notification dash months before exam are applicable, 6 months before are applicable. अच्छा मुझे एक बात बताइए, आ, ये जो केस लॉ है ये भी हमको साथ साथ में पढ़ने हैं? यस। इसके बाद हम लोगों ने देखा था कि एक्ट के अंदर क्या होते हैं। एक्ट के अंदर में सेक्शन होते हैं, सब सेक्शन होते हैं। फिर क्या प्रोवाइजो, प्रोवाइजो क्या होता है बेटा? Exception to section. यस। इसके बाद हमने देखा था वो, अरे वो, अरे वो शेड्यूल। शेड्यूल के अंदर में क्या दिए हुए हैं? फॉर्मेट्स एंड टेबल्स। याद आ रहा है क्या मालिक आपको? अच्छा, हम्म, तो हमने इस भाई के घर पे रेड मारी थी, अगर तुम्हें याद हो तो। इस भाई के घर पे रेड मारी थी, ये भाई चिल्लाने लग गया था, क्या हमारे पास पावर है? ये भाई चिल्लाने लग गया था, क्या हमारे पास पावर है? तो आप सभी मुझे बताइए, क्या आर्टिकल नंबर 265, नो टैक्सेस कैन बी, आवाज ना आई, no taxes can be levied और कलेक्टेड। ना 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 भाई, बहुत सारे लोग बोल नहीं रहे, जिसने आवाज नहीं निकाली रिवीजन में उसको 6 अटेम्प्ट की कसम। चलो हाँ, आर्टिकल नंबर 265, नो टैक्सेस कैन बी लेविड और collected except by authority of law. तो यहां पे हमने देखा था, क्या मोदी जी रात में आकर के कह सकते हैं भाई और बहनों नोट बंद हो सकते हैं, tax नहीं आ सकता एक दिन में, यस और नो? तो इसके लिए अगर किसी भी तरह का tax भारत के अंदर में लगाना है, आपको कोई लॉ चाहिए, ये लॉ किसी अथॉरिटी के द्वारा पास होना चाहिए। हाँ, so who makes law in India, who pass the law in India? क्या पार्लियामेंट सेशन में नहीं है तो भी भारत में कानून बनाया जा सकता है? अच्छा, इसके बाद में कई बच्चों ने कल मेरे से एक और सवाल पूछा था, तो मैंने कहा मास्क का ये सवाल हो सकता है, तो मैं कह दूं। उन्होंने कहा सर ये ऑर्डिनेंस वर्ड क्या होता है? मैं फिर एक बार आपको बता दूं, ऑर्डिनेंस का मतलब होता है टेम्पररी लॉ। ऑर्डिनेंस का मतलब क्या होता है? Temporary law. जब भी कोई ऑर्डिनेंस पास हो गया, इसके बाद जब भी पार्लियामेंट वापस सेटअप होता है तो इस ऑर्डिनेंस टेम्पररी लॉ को पार्लियामेंट में क्या कर जाता है, अप्रूवल मिल जाता है, और वो या तो मैंडेटरी लॉ बन जाता है या तो फिर उसे क्या कर दिया जाता है, खत्म कर दिया जाता है उस टेम्पररी पर्पस के लिए। तो technically ordinance is nothing but a temporary law. अच्छा, इसके बाद, इसके बाद हम लोगों ने समझा था लेवी। लेवी का मतलब क्या करना है, इंपोज। कलेक्ट, कलेक्ट का मतलब क्या है, सिर्फ कलेक्शन या रिकवरी भी आता है? रिकवरी भी, हाँ। तो भैया पार्लियामेंट के पास पावर है या तो प्रेसिडेंट के पास पावर है? हम लोगों ने देखा था या तो पार्लियामेंट के पास पावर है, ये सुनो, या तो पार्लियामेंट के पास पावर है या तो किसके पास पावर है, प्रेसिडेंट। हाँ, मेरे को एक और चीज याद आई थी, राइट, ये जो tax कलेक्ट करने का पावर है ये सिर्फ सेंटर के पास है, यस और नो? यस, आपको याद होगा article number, article number, article number 246 union list के अंदर में entry number 82, taxes on income other than on agriculture. Yes, agriculture पे tax कलेक्ट करने का पावर ही नहीं है या सेंटर के पास नहीं है? शानदार, तो किसके पास है? स्टेट। कलेक्शन फिर भी कौन करेगा? सेंटर। और क्या बाद में इसे डिवाइड किया जाएगा? मोदी जी डिवाइड करेंगे, प्रेसिडेंट डिवाइड करेंगे?
प्रेसिडेंट डिवाइड करेंगे as per the recommendation of finance commission. मालिक, हाँ, अरे हाँ, ठीक है। सो जितने भी टैक्सेस एंड ड्यूटीज कलेक्ट किए जाएँगे सेंटर और स्टेट के बीच में डिवाइड किए जाएँगे, ऐसा लिखा था आर्टिकल नंबर 270 में। यस, हमें कितने, हमें कितने, आ, हमें कितने ये पढ़ने हैं बताओ? हमें दो चीज पढ़नी है। कल हमने सिर्फ एक ही वर्ड पढ़ पाए थे भाई साहब, भाई साहब कल एक ही वर्ड पढ़ पाए थे, बहुत लोग शौक हो गए थे एक ही वर्ड कैसे पढ़ा हमने। हमने बोला हाँ हम तो एक ही वर्ड पढ़ेंगे। कल हमने सिर्फ एक्ट पढ़ा, कल हमने सिर्फ एक्ट पढ़ा। अब एक्ट पढ़ने के साथ साथ अब बहुत सारी चीजें हैं जो हम लोगों को समझनी पड़ेगी। हमें सबसे पहले तो ये समझना पड़ेगा how law works. आखिर ये जो लॉ है ये वर्क कैसे करता है, आखिर ये जो लॉ है ये वर्क कैसे करता है। तो आज मैं आपको समझाने जा रहा हूं तीन मैकेनिज्म कि किस तरीके से क्या करता है बेटा law work करता है। अंडरस्टैंड how law works. आइए give the heading how law works. सबसे पहले हैं law makers, law implementers, law interpreters. समझिए तीन मैकेनिज्म है, law maker, law implementer and law interpreter. मन में यार कभी-कभी ये सवाल आता होगा ना कि यार कैसे पता चलता है कि amendment करना है, क्योंकि कल मैंने आपको समझाया direct tax एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर में अमेंडमेंट्स आते हैं। तो कभी सोच के देखिए कैसे पता चलता होगा कि क्या amendment करना है। ऐसा होता होगा क्या कि वो लॉ की देवी नहीं है, आँखों में पट्टी बंधी होती है वो दीदी, ठीक है, वो आती होगी लॉ मेकर को बोलती है ओ हेलो सुनो ना, उठो ना यार, ठीक है। सो कल से एक नया लॉ बनाना है, ऐसा होता होगा। तो समझता कैसा होगा कि यार लॉ किस पॉइंट पे बनाना है, एक क्वेश्चन आता है, समझता कैसा होगा। अभी जैसे अगर आप देखिए, आप लोग जब भी आजकल यूट्यूब ओपन करते होंगे तब आप क्या करते होंगे देखना, एक ऐड देखते होंगे, रात में गेम खेला ना, यहां पे वो पॉज ले लेते हैं और कोई तकलीफ आ गई तो जंगली रमी पे आओ ना महाराज, याद आ रहा है क्या? रात में गेम खेला, अब क्वेश्चन आता है रात में कौन सा गेम है और इसमें तकलीफ भी आ गई। अगर मान लो तकलीफ आ भी गई तो जाना कहां है, जंगली रमी पे।
अब समझिए, ये एक नई चीज चालू हो गई, ड्रीम इलेवन हो गया, अ, रमी सर्कल हो गया। अब देखिए नई चीज चालू हो गई, लोग इसमें पैसा भी लगा रहे हैं और पैसा कमा भी रहे हैं। लोगों ने तो करोड़ों रुपए कमा लिए एज पर देम, ठीक है। अब क्वेश्चन अराइज हुआ, ये जो करोड़ों रुपए ये लोग कमा रहे हैं, इसका टैक्सेबिलिटी के लिए कोई लॉ था ही नहीं। तो लॉ मेकर कैसे डिसाइड करते हैं? लॉ मेकर क्या करते हैं, सबसे पहले प्रेजेंट सिचुएशन को समझते हैं कि प्रेजेंट सिचुएशन में किस चीज की नीड की जरूरत है। रिसेंट टाइम्स में आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे लोग क्या कर रहे हैं, बिटकॉइन, इथेरम, जिसको हम क्या कहते हैं क्रिप्टो करेंसी। तो क्रिप्टो करेंसी का ट्रेड चालू हो गया, इसके ऊपर एक बहुत बड़ा डिस्कशन चालू हो गया whether it should be legal illegal. Yes, अब इसके ऊपर लॉ की जरूरत थी। These are the latest update. तो जब भी कोई लेटेस्ट अपडेट होता है किसी भी कंट्री के अंदर में, लॉ मेकर सबसे पहले वो क्या करते हैं, इसके ऊपर बिल बनाते हैं। तो लॉ मेकर सबसे पहले क्या करते हैं, लॉ बनाते हैं। अंडरस्टैंड, दे मेक लॉ। तो लॉ कौन बनाता है? M O L J with respective ministry. तो सबसे पहले दे मेक लॉ, इसको हम क्या कहते हैं, कॉल्ड एज बिल। याद आ रहा है क्या? कॉल्ड एज बिल। तो इसको कहा जाता है बिल। सबसे पहले इसको क्या कहा जाता है? बिल, कॉल्ड एज बिल। तो ये लोग सबसे पहले बिल बनाते हैं। Bill is nothing but a draft law, yes और नो? Draft law. Draft law जाता है both houses of parliament, both houses of parliament. और पार्लियामेंट सेशन में नहीं है प्रेसिडेंट, यस। इसके बाद इसको क्या मिलता है? प्रेसिडेंट असेंट। और प्रेसिडेंट असेंट के बाद ये क्या बनता है? एक्ट। तो I guess ये तो आप अपने बचपन से पढ़ते आ रहे हो। सबसे पहले बिल होता है, बस कल आपको नया समझ में आया बिल का ड्राफ्टिंग किसके थ्रू होता है, M O L J, ministry of law and justice, ठीक है। फिर वो रिस्पेक्टिव मिनिस्ट्री के साथ बैठते हैं। अब जैसे Income Tax से रिलेटेड है तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के साथ बैठेंगे और उनके साथ एक कंबाइंड डिस्कशन। सर एक मिनट, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ही बना सकती थी, इनकी क्यों जरूरत थी? आपके मन में सवाल उठना चाहिए कि भाई अगर Income Tax से रिलेटेड मैटर है तो सिर्फ मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस बना सकती थी, ministry of law and justice को जोड़ने का क्या काम था? जोड़ने का काम इसलिए था क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को यह नहीं पता ना कि क्रिमिनल, हम कोई प्रोविजन ऐसी ना अट्रैक्ट कर दें जो क्रिमिनल लॉ और अदर लॉ से इंपैक्ट कर रही हो, जो क्रिमिनल एंड अदर लॉ से इंपैक्ट कर रही हो, यस और नो? तो इसलिए वो दोनों बैठ करके ये बिल बनाते हैं। अच्छा जी, फिर ये जाता है बोथ हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट, पहले लोकसभा फिर राज्यसभा, राइट। अगर ये फाइनेंस इशू है तो पहले ये लोकसभा में ही जाता है और फिर ये कहां जाता है? फाइन राज्यसभा में, प्रेसिडेंट असेंट। अब अंडरस्टैंड कीजिएगा, जैसे ही ये लॉ बन गया, सिर्फ लॉ बनना काफी है, सिर्फ एक्ट काफी है या रूल्स भी लगेंगे? रूल्स भी लगेंगे, मतलब इसको इंप्लीमेंटेशन करना पड़ेगा। अब आप सोच के देखिए, कानून तो हम लोगों ने बना दिया, लेकिन इंप्लीमेंट करने के लिए एक परमानेंट बॉडी चाहिए। यस, क्या सरकार इंप्लीमेंट कर सकती है? Well the answer is no. पूछो क्यों? क्योंकि सरकार हर पांच साल में बदल रही है। We need a permanent body irrespective of what is government और whose government it is. Are you getting the point? हमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि भैया सरकार किसकी चल रही है। We need a permanent body. सरकार आएगी जाएगी, एक परमानेंट बॉडी जो ये रेवेन्यू को कलेक्ट करेगी, इसके लॉ को इंप्लीमेंट करेगी। यस और no? No doubt it will function under the ministry of finance only, but you need a permanent office जो इसको क्या करते रहे, इंप्लीमेंट, चाहे सरकार कोई भी हो, किसी भी तरीके का पॉलिटिकल सेटअप हो। सो लॉ इंप्लीमेंटर बनाए गए। क्या आप जानते हैं दो लॉ इंप्लीमेंटर बनाए गए, CBDT and CBIC। CBDT and CBIC, ऐसे दो लॉ इंप्लीमेंटर्स बनाए गए। सीबीडीटी जो है ये किससे रिलेटेड मैटर हैंडल करता है? सीबीडीटी ये डीटी से रिलेटेड मैटर हैंडल करता है। सीबीआईसी ये आईडीटी से रिलेटेड मैटर हैंडल करता है। सीबीआईसी ये आईडीटी से रिलेटेड मैटर हैंडल करता है। ये लॉ को इंप्लीमेंट करवाते हैं, मतलब टेक्निकली रूल्स बनाने का काम हो गया, नोटिफिकेशन लाने का काम हो गया, सर्कुलर लाने का काम हो गया, वो सब ये लेके आते हैं। Are you getting the point? अब देखिए, हम कहते हैं ना लॉ में कैसे अमेंड होता है। पहला, लॉ मेकर करंट सिचुएशन को देख करके ये समझता है कि किसी लॉ की जरूरत है, बराबर है। अब लॉ तो उसने बना दिया, लेकिन ग्राउंड रियलिटी उसको पता है क्या ब्रो? अरे हाँ या हाँ, आंसर इज ना, उसको ग्राउंड रियलिटी नहीं पता। जैसे मैंने आपको कल भी एग्जांपल दिया था, कंटिन्यू करते हैं। लॉ मेकर ने यह बना दिया कि भैया आधार जरूरी है रिटर्न भरने के लिए, लेकिन नॉन रेसिडेंट आया कि नहीं आया इशू? नॉन रेसिडेंट आ गया, नॉन सिटीजन आ गया। ये बोलेंगे हम कहां से आधार भरेंगे यार, हमारे को तो तुम आधार दे ही नहीं रहे हो। जब आप मेरे को आधार दे ही नहीं रहे हो, मैं रिटर्न कहां से भरूं? यस, तो ग्राउंड रियलिटी के इश्यूज लॉ मेकर को नहीं समझ रहे। तब जाके लॉ इंप्लीमेंटर सजेशंस देता है, रूल्स बनाता है, नोटिफिकेशन लाता है, सर्कुलर लाता है कि सर आप लॉ मेकर ने लॉ बनाया दिल्ली में बैठ के, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी हमारे को समझ में आ रही है। अब जैसे मैं आपको समझाता हूं ग्राउंड रियलिटी क्या होती है। अगर देखा जाए तो भारत के अंदर में जम्मू कश्मीर, मेघालय और आसाम, ये तीन जगह एक इशू है। अब इशू क्या है मैं आपको समझाता हूं। ये क्योंकि दूसरे देशों से कनेक्टेड बॉर्डर्स होने के कारण बहुत सारे वहां के लोग क्या कर रहे हैं, इलीगली आकर के यहां पे बस रहे हैं। आपको अगर पता होगा तो बहुत सारे लोग बांग्लादेश से आकर के वेस्ट बंगाल में नजर जा रहे हैं। ये देश में हमारा इशू चल ही रहा है। अब प्रॉब्लम समझ, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग समझना, ठीक है। एक मिनट जरा सुमनी, ठीक है, ये बंदा बांग्लादेश से भारत आ गया, ठीक है, ये मेरा भाई बांग्लादेश से कहां आ गया? भारत। अब इशू समझिए क्या है, लॉ मेकर ने लॉ बना दिया, आधार जरूरी है रिटर्न भरने के लिए, ठीक है। ये इंडिया में आकर के इसने मस्त धंधा चालू कर दिया, मतलब बिजनेस, ठीक है, इसने धंधा चालू कर दिया। अब इशू समझिए, डॉक्यूमेंट्स इलीगल बन सकते हैं, हाँ या हाँ? तुम भी जानते हो गाड़ी चलाना आए ना आए, पर लड़की के पास ड्राइविंग लाइसेंस तो आ ही जाता है। गलत बोल रहा हूं मैं? हंस क्या रहा भाई, बहुत कम लोगों में टैलेंट होता है लेफ्ट इंडिकेटर देके राइट में मुड़ने का। लड़कियां ऐसी नहीं चलाती ना, जबरदस्ती कुछ भी है ना, आता है उनको पार्किंग में लगाते, ऐसा नहीं होता है ना, कुछ भी सोचते यार, मैं हूं टेंशन, ठीक है, भले उनकी हाइट ना हो, क्या हुआ, पर गाड़ी वो संभाल सकते हैं। अब समझ मेरे बच्चे, ये भाई ने अपना बिजनेस चालू कर दिया। ये आया कहां से है? बांग्लादेश। फेक डॉक्यूमेंट के भरोसे भाई ने बना दिया आधार, पकड़ा आधार, बराबर है। अब मेरी बात सोच करके देखो, अगर इसको आधार दे दिया तो डोंट यू थिंक इसे इंडियन सिटीजन मान करके इंडिया के व्यक्तियों को जितने राइट्स है इसको भी देने पड़ेंगे, जितने बेनिफिट है इसको भी देने पड़ेंगे, जितने प्रोविजंस है इसके लिए भी लागू हो जाएंगे। पर ये लीगल है या इलीगल है? अरे मतलब एंट्री इसका लीगल है या इलीगल है? अब मेरे को एक बात बताइए, जब तक ये क्लैरिटी नहीं आ जाती या इस बात पे प्रोविजन नहीं बन जाता कि भैया इसकी सिटीजनशिप ही लीगल है या इलीगल, अगर हम इस पे आधार की एप्लीकेबिलिटी दे दें या इसको आधार लगा दें तो भारत में तो प्रॉब्लम हो जाएगी। एक तरफ दिखेगा भारत की पॉपुलेशन बढ़ रही है, पर प्रॉब्लम भी तो आएगी ना, क्योंकि ये व्यक्ति यहां आ गया। अब सरकार ने क्या किया, ground reality, Jammu Kashmir, Assam and Meghalaya, इनमें क्या किया, आधार की एप्लीकेबिलिटी को साइड कर दिया। आधार की एप्लीकेबिलिटी को क्या कर दिया, साइड। उन्होंने बोला भैया यहां के लोगों को हम जब तक के ये इंश्योर नहीं हो जाते कि सिटीजन है या नहीं है, तब तक के हम इन पे आधार की प्रोविजन लगाएंगे नहीं। अब समझिए क्या हुआ, जरा समझिए। ये व्यक्ति मेघालय में है, इनकम तो अर्न कर रहा है, इनकम अर्न कर रहा है तो रिटर्न भरना पड़ेगा, हाँ। आधार है क्या? लॉ मेकर ने तो लॉ बना दिया, आधार लगेगा। ग्राउंड रियलिटी क्या है, आधार मिल रहा है क्या इसको मेघालय में? अब समझ में आया प्रॉब्लम क्या है। अब इस प्रॉब्लम को कौन कम्युनिकेट करेगा? इंप्लीमेंटर कम्युनिकेट करेगा। तो नेक्स्ट ईयर जब amendment आएगा, लॉ इंप्लीमेंटर बताता है कि सर आपने दिल्ली में बैठ के कानून तो बना दिया, you made the law by sitting in Delhi, but it can not be applied in Jammu Kashmir, Assam and Meghalaya. So it is not only non resident, it is also the people who are questionable as resident, इनके लिए भी आपको एक्सेप्शन लाना पड़ेगा। तब जाके नेक्स्ट ईयर क्या आता है, amendment.
सो, ये लॉ इंप्लीमेंटर्स क्या करते हैं? Law implementers make rules, bring notification, bring circular, suggest changes. तो Central Board of Direct Taxes and Central Board of Indirect Taxes and Custom, CBIC का full form, Central Board of Indirect Taxes and Customs, ये क्या करते हैं? ये लॉ को इंप्लीमेंट करने में हेल्प करते हैं। तब जाके पता चलता है अगले साल क्या आने वाला है, amendment. तो किसी के सपने में नहीं आती वो लॉ की दीदी बताने के लिए कि भैया तेरे को amendment करना है। This is the practical implication जिसके कारण क्या आता है, amendment आता है। अब आप मुझे सोच के बताइए, अब आप मुझे सोच करके बताइए, लॉ मेकर ने लॉ बना दिया, इंप्लीमेंटर ने उसे क्या कर दिया, इंप्लीमेंट कर दिया, लेकिन क्या क्वेश्चन आ सकता है मेरे को एप्लीकेबिलिटी को लेकर के? मतलब as a tax payer can there be dispute between income tax department and assessee? Yes और no? Can there be dispute? Yes. अब जैसे मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूं, इस बात को हम आगे और डिस्कस करेंगे। अब मुझे एक बात बताइए, एक थिएटर था, थिएटर का नाम था Priya theatre, based on real facts, ठीक है। अब प्रिया थिएटर के पास होता क्या था कि जो आसपास के लोकल गुंडे थे ये लड़कियों को परेशान करते थे वहां पे, राइट, जो फैमिली आते थे उनको परेशान करते थे, और इससे थिएटर का बिजनेस कम हो रहा था। अब थिएटर वाले ने क्या किया, उनको अमाउंट पे करना चालू किया कि भैया हमारे यहां आने हुए कस्टमर को तुम छेड़ोगे नहीं, बराबर है। ये जो खर्चा किया, क्या आप प्लीज मेरे लिए जर्नल एंट्री पास कर सकते हैं इसकी? क्यों नहीं कर सकते भाई, पैसा तो धंधे से ही दोगे। चलो तुमने एक निकाल करके चेक दे दिया भाऊ को, ठीक है, अब तुमने निकाल करके दे दिया, अब जर्नल एंट्री पास क्या हुई, प्रोटेक्शन मनी पेड। ऐसी कभी जर्नल एंट्री सुनी है? But Priya theatre did it, protection money paid to cash and bank, and उन्होंने बाकायदा पीएनएल को डेबिट किया, protection money paid. Matter AO के पास गया, AO assessing officer income tax officer, matter AO के पास गया, एओ बोले ए, क्या इधर क्या पे किया ये, किस प्रोटेक्शन का पेमेंट है ये, और इतना <laughs> इतना नहीं लगता।
उन्होंने सर ये ऐसे गुंडे थे, बिजनेस नहीं करने दे रहे थे। एक मिनट, इस तरीके का कोई भी पेमेंट भारत का संविधान अलाउ नहीं करेगा, मैं इसे डिसअलाउ कर रहा हूं, आपके प्रॉफिट में एड बैक कर रहा हूं ये। सर एक मिनट, आप इसे एड बैक नहीं कर पाएंगे, इट्स अ बिजनेस एक्सपेंडिचर, मेरे बिजनेस को प्रोटेक्ट करने के लिए, प्रोटेक्शन के लिए है, मेरे बिजनेस को, अरे मेरे बिजनेस को प्रोटेक्ट करने के लिए मेरे को ये खर्चा करना पड़ेगा, you have to allow it. Hello, आपने ये पुलिस को दिया होता एज अ ब्राइब तो भी अलाउ नहीं करता मैं, because it is a breach of law. ऐसा थोड़ी मैं सर एक मिनट, ब्रीच ऑफ लॉ होगा पर मेरे धंधे के लिए तो है। आप जिस इनकम को tax करना चाह रहे हैं ना वो उसी धंधे से आ रही है, तो आपको अगर tax करना है तो ये खर्चे का डिडक्शन मेरे को देना पड़ेगा। मैटर आ गया, कैन प्रोटेक्शन मनी और expenditure genuinely incurred for the purpose of business, क्या हम इसे Income Tax में डिडक्शन ले सकते हैं? इशू आ गया। अब लॉ क्या बोल रहा है? लॉ मेकर ने तो लॉ बनाया, कोई भी ब्रीच ऑफ लॉ के लिए क्या नहीं करोगे, डिडक्शन नहीं देंगे। एक और, तारा सिंह अपना ट्रक लेके जा रहा था। तारा सिंह को जानते हो नहीं जानते हो? गदर भाऊ वाले अपने ट्रक लेके जा रहा था, मैं निकला गड्डी लेके, रास्ते पर वो सड़क पे मोड़ आया पर सिग्नल देखा ही नहीं उसने, वो गद्दी उठते छोड़ आया। अब यहां पे ट्रैफिक वाले ने पेनल्टी लगाया, अब ये पेनल्टी पे किया तब जाके ट्रक छूटा और अब ट्रक वापस चला। अब ये पेनल्टी पेड थी, हाँ या हाँ, ठीक है। ट्रैफिक इंफ्रिंजमेंट पेमेंट डन, आपने तो पीएनएल को डेबिट कर दिया। एओ है क्या, हैंडपंप अलाउ कर, नहीं तो हैंडपंप, ये हैंडपंप उधर रहते, इंडिया ऑलरेडी डेवलप्ड है, हमारे यहाँ पानी की सप्लाई आते, वो सब ठीक है, अलाउ करना पड़ेगा। जेन्युइन बिजनेस एक्सपेंडिचर, अगर मैं ये खर्चा करता ही नहीं आगे ट्रक चलता ही नहीं, तो आप जिस इनकम को tax करने जा रहे हैं वो मेरे लिए बिजनेस का जेन्युइन एक्सपेंडिचर था। पर बताइए किसी भी लॉ को तोड़ने के लिए जो खर्चा किया गया है क्या उसका डिडक्शन Income Tax दे सकता है? अगर Income Tax डिडक्शन दे दे, ये तो ब्राइब को भी लीगल बना देंगे। Income Tax ही ब्राइब को लीगल बना देगा। Bribe paid, journal entry pass, bribe paid account debit to cash and bank. हो भी सकता है ऐसा कुछ? नहीं। लॉ मेकर ने लॉ बनाया, इंप्लीमेंटर ने इंप्लीमेंट किया, लेकिन बिजनेस ओनर तारा सिंह तो ये बोलेगा ना, ये जो खर्चा किया ये मैंने जेन्युइन खर्चा किया है मेरे बिजनेस के लिए, पर ये अलाउ किया जा सकता है? नहीं, इट्स अ क्वेश्चन मार्क। तो इसके लिए आते हैं लॉ इंटरप्रेटर। लॉ इंटरप्रेटर कौन होते हैं? अगर कभी भी डिस्प्यूट आ जाए, टू रिजॉल्व डिस्प्यूट, बिटवीन, बोलो ना, Assessee एंड डिपार्टमेंट। Assessee मतलब वो व्यक्ति जो tax पे करने के लिए लायबल है, बिटवीन Assessee एंड डिपार्टमेंट। तो बताइए दोनों के बीच में जब झगड़ा हो जाता है, Assessee कह रहा है ये मेरा बिजनेस का खर्चा है, आपको डिडक्शन देना पड़ेगा, डिपार्टमेंट कहता है ना, किसी दूसरे लॉ को तोड़ करके मैं तुम्हें डिडक्शन दूँ ना, चलबे एटा चलबे ना। सर देखिए जेन्युइनली मेरे बिजनेस के लिए है। मैटर गया कोर्ट में, imagine a court room, department यहां कौन है? Tara Singh, my lord, who, ठीक है, माय लॉर्ड ट्रैफिक सिग्नल पे ब्रीच करके पेमेंट करके आए हैं, ये इसको बिजनेस एक्सपेंडिचर कह रहे हैं, कैसे अलाउ कर सकता हूं? अगर मैंने इसको अलाउ कर दिया हर व्यक्ति लॉ तोड़ेगा और लॉ तोड़ करके प्रॉफिट रिड्यूस कर देगा, पीएनएल को डेबिट करके, पीएनएल में खर्चा डेबिट प्रॉफिट कम। अगर मैंने इसको अलाउ कर दिया ये आदमी तो आज ही डेबिट करके प्रॉफिट रिड्यूस कर देगा, मतलब इसको तो पेनल्टी का डर ही नहीं रहेगा, ये बोलेगा पेनल्टी लगती है लगे, Income Tax बचाएंगे, लगने दो पेनल्टी, कोई तकलीफ नहीं है, हो गया तोटा बाप है मोटा, चलने दो, ये तो सब करते रहेंगे। माय लॉर्ड इसको समझा दीजिए, अगर मैं ट्रक नहीं छुड़ाता तो ट्रक चलता ही नहीं, फिर काहे की Income Tax करते? ओ अरे भैया ट्रक में माल जाता है और उस माल को बेच के जो इनकम आ रही है ना उसको tax कर रहे हो तुम। ऐसी गंदी अश्लील बातें कर रहे हो। मैं जानता हूं तुम गुड्स लेके जा रहे हो, मैं तुम्हारे बाकी के खर्चे अलाउ कर रहा हूं, पेट्रोल, रिपेयर्स, खर्चा, पेनल्टी अलाउ नहीं करूंगा। अगर मैंने अलाउ कर दी तो ये तो इलीगल हो जाएगा, मैं तो ब्राइब को प्रमोट कर रहा हूं, मैं तो इनके लॉ तोड़ने को प्रमोट कर रहा हूं। Income Tax किसी का घर तोड़ करके अपना घर जोड़ नहीं सकता। इमोशनल मत तो पॉइंट पे आ। पर मेरा तो बिजनेस का खर्चा है ना सर, वो नहीं करता तो धंधा कहां से करता, बराबर। अब यहां पे आप कोई भी सिचुएशन इमेजिन करिए, किसी भी बिजनेस की करिए, एक बोलेगा लीगल है, लीगल नहीं है, दूसरा बोलेगा मेरा तो घर इसी से चल रहा है।
जो नहीं समझे तुम ट्रकी समझो, तुम ट्रकी समझो वही ठीक है, है ना। वैसे समझने के लिए बहुत दूर जाने की जरूरत नहीं थी यहां से। ये सामने जो सैंडविच बेच रहे हैं उनकी बात कर रहा हूं, वो सड़क पे इलीगल बेच रहे हैं। कैसी गंदी बातें सोचते रहते हो। अब आप सोच के देखिए, हर बिजनेस के लिए जो तुमने सोचा वो भी इशू तो यही आता ना, जो तुम सोच रहे हो उसके लिए भी इशू तो यही आता ना। एक बोलता कि भैया बिजनेस करना है, ये बोल रहा है मेरी जरूरत है बिजनेस है, ये बोल रहा है भैया ये इलीगल है। अब आपके हिसाब से ये मैटर डिस्प्यूट का हुआ या नहीं? ये डिस्प्यूट का मैटर जाता है कहां? सबसे पहले आपके हिसाब से आपने फाउंडेशन में पढ़ा था, दो लोगों के बीच में डिस्प्यूट हुए, मैटर कहां जाता है? मैटर कहां जाता है? Court. I will file a suit. Income tax में ऐसा नहीं होता। Income tax में पहले आईटैट में जाता है, उसके भी पहले रुको, उसके भी पहले मैटर जाता है अपील में। सबसे पहले कहां जाता है? अपील। सबसे पहले जाता है अपील, अपील से जाता है आईटैट, आईटैट से जाता है हाई कोर्ट और हाई कोर्ट से जाता है supreme court. Sir high court और सुप्रीम कोर्ट तो हमको समझ में आ गया, देखो ठीक है, ये अपील और आईटैट क्या होता है? अपील मतलब सबसे पहले एओ आपका डील कर रहा है, आप उसके हेड के पास जाते हो, सीआईटी अपील। आप कमिश्नर के पास जाते हो, कमिश्नर को बोलते हो आप अपने ऑफिसर को समझा दो, समझा दो ये सिंघम को कि जयकांत शिकरे कौन है। तो आप जाते हो उसके बॉस के पास जिसको कहते हैं appeal, appeal to higher authority. क्या बोला जाता है, बोले जल्दी से, अपील टू हायर अथॉरिटी। अब आपको तो पता है सनी पाजी ने कहा था तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। कोर्ट इतना ऑलरेडी बिजी है, वहां पे मर्डर के चार्ज, रेज के, रेप के इशू चल रहे हैं, आपको लगता है Income Tax का इतना छोटा मैटर वहां पे डिस्कस होना चाहिए? नहीं। तो हाई कोर्ट का प्रेशर कम करने के लिए एक अथॉरिटी बनाई गई आईटैट, जिसको बोला जाता है Income Tax अपीलेट ट्रिब्यूनल। क्या बोला जाता है? Income Tax अपीलेट ट्रिब्यूनल। यहां ये मैटर डिस्कस होता है और जो यहां से केस बनता है, जैसे सुप्रीम कोर्ट ने अगर कोई लॉ बना दिया तो आपको नहीं लगता वो देश का कानून बन जाता है? तो जरूरी नहीं है सिर्फ लॉ मेकर लॉ बनाए, ध्यान से समझना how law works. एक लॉ मेकर को लगता है कि हाँ करंट सिचुएशन के हिसाब से लॉ बनाना चाहिए, वो लॉ बनाते हैं। दूसरा, लॉ बन तो गया लेकिन कई बार प्रॉब्लम समझ में आती है इंप्लीमेंट करने पे। यस और नो? कई बार प्रॉब्लम समझ में आती है क्या करने पे बेटा? इंप्लीमेंट करने पे। वहां आता है लॉ इंप्लीमेंटर और वो सजेस्ट करता है सर अगले साल एक काम करो, ये amendment कर दो।
फिर कई बार डिस्प्यूट होता है तो डिपार्टमेंट को समझ में आता है ये डिस्प्यूट है, इसको आज ही क्लियर कर दो नहीं तो आगे चल के और आएगा। तब जाकर के हर साल क्या आता है, amendment. समझ में आ रही बात? चलिए, so how law works, this is how law works. आपका लॉ जो बनता है, जो अमेंड होता है, वो इस प्रोसेस के थ्रू होता है, जो एक नहीं ड्यू प्रोसेस है, तब जाकर के हर साल amendment आता है। समझ में आ रही बात? क्योंकि इतनी चीजें मिलती है पूरे भारत भर में, तब जाके एक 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 amendment इसके साथ में जुड़ता जाता है। Getting it? Yes. तो हमें चार वर्ड पढ़ने थे भाई साहब, कौन कौन से? Income tax act. तो एक्ट वाला पार्ट तो खत्म हो गया। How act is made, act में क्या होता है, एक्ट की applicability and how law works, act work कैसे करता है। क्लियर? अब हम दूसरे वर्ड में जा रहे हैं, the next word is tax. Hmm, taxes. अब हम इस वर्ड पे डिस्कशन करेंगे, जबरदस्त डिस्कशन, टैक्सेस। मैं क्या कह रहा हूं, आपने देखो धरती पे एक वर्ड सुना है tax, और आपने धरती पे एक वर्ड सुना है ड्यूटीज। मैं तो कहता हूं दोनों भी सेम ही है। बोलो हाँ। Is taxes and duties one and the same? Is taxes and duties one and the same? If not, kindly give me your suggestion, दोनों में डिफरेंस क्या है? Custom duty, excise duty, but income tax. अब भाई अगर दो अलग-अलग वर्ड है तो मीनिंग तो कुछ होगा। आपको तो पता है मैं एवरेज बच्चा हूं, मेरे को तो बहुत डीप में जाना है। क्या डिफरेंस है दोनों में? हाँ जी, tax सब लोग पे करते हैं, ड्यूटी को स्पेसिफिक पीपल पे करता है, ठीक है। और, और कोई भरी सभा में इधर? हाँ हाँ जी, ड्यूटी सिर्फ सर्विसेज पे लगती है, तो फिर गुड्स एंड सर्विसेज tax क्यों होना चाहिए? गुड्स एंड सर्विस ड्यूटीज होना चाहिए ना। ब्रो बात सही है कि नहीं है? पॉइंट है कि नहीं? पॉइंट टू माय लॉर्ड, सुनो ना। हाँ मैं तो बोलता हूं दोनों सेम है, बोलो हाँ। हाँ जी, तो फिर एक्साइज ड्यूटी वो तो मैन्युफैक्चरिंग पे है, वो तो जो इंडिया में भी बनता है उस पे भी है। हम्म, मतलब कुछ और भी है। मजा आएगा ना समझ के। The taxes is on goods as well as services, the duty is just on goods.
तो जहाँ सब्जेक्ट मैटर सिर्फ गुड्स है वहाँ देश का कानून वर्ड यूज करता है ड्यूटीज, और जहाँ सब्जेक्ट मैटर गुड्स के अलावा अदर एलिमेंट्स भी है, जैसे अगर सर्विसेज हो गया, अब इसमें गुड्स कहीं इन्वॉल्व ही नहीं है, तो सरकार यहाँ पे वर्ड यूज करती है taxes. Tax is a more wider word than duty. Tax is a more wider word than duty. So tax duties is on goods. जहाँ सब्जेक्ट मैटर सिर्फ गुड्स है, इट इज नैरो कंसेप्ट, ये बहुत लिमिटेड चीज पे लगता है। Taxes is on goods and services, it is broader. तो अगर सब्जेक्ट मैटर किसी चीज में सिर्फ गुड्स नहीं रहेगा तो वहाँ पे सरकार वर्ड यूज करेगी taxes. Yes, this is also collected by central government, this is also collected by central government, and both are part of revenue of government. तो गवर्नमेंट इसमें कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं करती है कि ये ड्यूटीज से आ रहा है या टैक्सेस से आ रहा है, दोनों उनके लिए सेम ही है। बस सरकार वर्ड्स यूज करते वक्त बड़ी केयरफुल हो जाती है। अगर किसी चीज का सब्जेक्ट मैटर ही सिर्फ गुड्स है तो वहाँ पे वो वर्ड यूज करते हैं ड्यूटीज, और अगर सब्जेक्ट मैटर गुड्स के अलावा एक्स्ट्रा थिंग्स भी है तो फिर वो वर्ड यूज करते हैं टैक्सेस। एंड इसीलिए आप देखेंगे मैक्सिमम जगह पे जो वर्ड है वो टैक्सेस है रादर देन ड्यूटीज। अब ड्यूटी के नाम पे सिर्फ एक चीज बची है, दैट इज कस्टम ड्यूटी, क्योंकि एक्साइज जो था वो जीएसटी में मर्ज हो गया, तो ड्यूटीज के नाम पे अब सिर्फ एक चीज बची है and that is custom duty, वो भी goods import and goods export पे है। समझ में आ रही है बात? अच्छा मैं क्या बोल रहा हूं, ठीक है सर, टैक्सेस एंड ड्यूटीज ये तो क्लियर हो गया सर। सर मुझे एक बात बताइए, ये भी तो बताइए टाइप्स ऑफ टैक्सेस कौन से हैं, टैक्सेस के टाइप्स कौन से हैं? आपको तो पता है सर, मैं तो एवरेज बच्चा हूं, मेरे को पहले ये बताना पड़ेगा टाइप्स ऑफ टैक्सेस कौन से हैं। बेटा धरती पे दो तरीके के टैक्सेस हैं, एक है प्रत्यक्ष कर और एक है अप्रत्यक्ष कर। बोलो कौन कौन से? direct tax और इनडायरेक्ट tax. ओ मुझे कुछ याद आ रहा है ब्रो, direct tax को कौन सी बॉडी हैंडल करती है और इनडायरेक्ट tax को CBIC, Central Board of Indirect Taxes and Customs.
Direct tax, indirect tax. अच्छा sir, direct tax handled by CBDT, याद है परमानेंट बॉडी, सरकार आएगी जाएगी, सीबीडीटी वहीं रहेगा, ठीक है, परमानेंट बॉडी के हाथ में दे दिया। अब सवाल उठा कि सर डायरेक्ट टैक्सेस जो है और इनडायरेक्ट टैक्सेस जो है इनमें फर्क क्या है, कोर फर्क बताइए, ठीक है। लेट अस अंडरस्टैंड, लिखना मत ये पार्ट जो मैं अभी लिखा रहा हूं। सपोज मैंने एक गुड्स लाए, लेट से पतंग, पतंग लाई मैंने चार रुपए की, कितने की लाई? चार रुपए की। उस पर ब्रांडिंग करी, लेबलिंग करी, लेबलिंग करी, सब करा, और मैंने इसको सेल किया लेट से दस रुपए में, बराबर बराबर। Suppose this particular item is also subject to GST, this also subject to GST, ये जीएसटी पे भी कवर हो रहा है। सो लेट्स से दस का अठारह परसेंट इसके ऊपर जीएसटी लगा वन पॉइंट वन पॉइंट एट, बराबर। अब आपका टोटल बिल कितने का हुआ? इलेवन पॉइंट एट रुपीज, ठीक है, अंडरस्टैंड करिएगा। GST is called as an indirect tax. Indirect tax is collected from another person and paid to government. GST is collected from another person and paid to government. मतलब क्या? जैसे अगर आपने अभी देखा होगा, आपने क्लास की फीस भरी, क्लास का एक अमाउंट था और उसके ऊपर क्या लगाया गया था? जीएसटी, राइट। अब ये जो जीएसटी हमने आपसे कलेक्ट किया, ये हम हमारे जेब में डाल सकते हैं क्या? नहीं, ये बस हम आपसे कलेक्ट करके किसको दे रहे हैं? सरकार को। Yes, will be handled by Yashwant sir. आपसे कलेक्ट करके किसको देना है? सरकार को। So we are just means to government to collect the tax. समझ में आ रही बात? तो जो बिजनेस ओनर होता है ये सिर्फ दूसरों से कलेक्ट कर रहा है, कलेक्ट करके किसको दे रहा है? सरकार को। सर आपने कलेक्ट किया, पे नहीं किया तो हमको आप पे भरोसा नहीं है, हम हमारा दे देंगे। सरकार को तुम पे भरोसा था इसलिए तो हमको दिया ना रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब तुम पे भरोसा होता तो हमको रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों देते? गिवन अ चांस। मैं आपको बताता हूं, बच्चा आता है एडमिशन के लिए, बच्चा बोलता है सर सुनो ना, आप कैश में पेमेंट ले लो, जीएसटी हटा दो ना, मेरे को नहीं पे करना। हम बोलते बेटा ये ऑप्शन है नहीं, तेरे एक को ऐसा करूंगा, मेरे ऊपर अगर रेड पड़ गई गलती से तो मेरी तो असेसमेंट लग जाएगी, मेरी क्या लग जाएगी? असेसमेंट लग जाएगी सर, आप तो, आप तो छूट जाओगे, मेरे तो पूरे असेसमेंट लग जाएंगे ना, राइट। सो अब टेक्निकली ये जो पैसा है इसको हम कहते हैं IDT, indirect taxes collected from another person and paid to government. अब आप मुझे बताइए मेरे इनकम का जो tax है, पहले आप मुझे ये बता सकते हैं मेरी इनकम कितनी है?
Is 10 rupees my income, 4 rupees my income, 6 rupees my income, none of the above. 6 rupees is my income. ये जो 6 रुपए है इस पे आप क्या देते हो? Income tax. So income tax is a personal tax, खुद की इनकम पे देना होता है। Indirect tax is collected from another person and paid to government. समझ में आ रही है बात, राइट? तो सर सरकार को क्या छह plus one point eight, seven point eight rupees मिले? कुछ भी? ये 1.8 तो सरकार को कंफर्म मिला, लेकिन ये 6 रुपए मेरी इनकम है, इस इनकम पे एक परसेंटेज आएगा, उसको हम कहेंगे Income Tax. समझ में आ रही है बात? सो, वापस से बताइए, what is the basic difference between DT and IDT? Indirect tax is collected from another person and paid to government. Direct taxes is paid on personal income. Are you getting it? तो क्या मैं ऐसा भी कह सकता हूं direct tax is a personal tax whereas indirect tax is a impersonal tax? Agree करोगे इस बात को? तो ये बड़ी होके एमसीक्यू बन रही है, आओ जल्दी जल्दी बनाओ। Direct tax is a personal tax, indirect tax is a impersonal tax. ये हुआ पहला पॉइंट। पॉइंट नंबर दूसरा, paid by person directly, collected from another person and paid to government. It is collected from another person and paid to government. Hmm. It is progressive in nature. ये कंफर्म बड़ा होके एमसीक्यू बनेगा, लिख के रख लो। It is progressive in nature. It is regressive in nature. Confirm MCQ में है ये। It is progressive in nature, it is regressive in nature. चलो इतनी इंग्लिश तो तुमको आती होगी, प्रोग्रेसिव क्या है रिग्रेसिव क्या है, तो मैं अज्यूम करता हूं तीसरा पॉइंट तुम्हें समझ गया। बोलो हाँ, बराबर ना? इतना इंग्लिश तो तुम सबको आता ही होगा, प्रोग्रेसिव क्या है रिग्रेसिव क्या है, तो मैं ये समझता हूं तुमको आ गया। चलो बढ़ते हैं आगे, बराबर ना?
तुमको अगर 399 मार्क्स भी आए हैं ना फाउंडेशन में, तो डीटी की क्लास में तुम हो एवरेज, तुमको आए हैं 200। और इसी अजम्पशन से पढ़ने का। चलो लेट अस स्टार्ट। पूछने का मेरे से, सर क्या है इसका मीनिंग? पूछो ना क्या है, है प्यार से पूछो। हाँ क्या है? प्रोग्रेसिव का मतलब होता है higher the income higher the tax. जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे tax बढ़ेगा। So the higher the income higher the tax. So understand करिएगा, अंडरस्टैंड करिएगा, यस और नो। ये लड़की की इनकम 5 करोड़ रुपए है और मेरी सिर्फ 5 लाख रुपए है। Who will pay tax higher? The girl will pay tax higher? Yes, that is called as progressive basis. जिसकी इनकम ज्यादा, he or she needs to pay higher. Yes or no? So higher the income, higher the tax is called as progressive basis. तो अब अंडरस्टैंड कीजिए, दो व्यक्ति है, एक व्यक्ति है जो कमा ही नहीं रहा है और एक व्यक्ति है जो कमा रहा है। Who is subject to tax? The one who is earning, yes or no? Yes, it is called as progressive taxation. And as the income increase, the tax will increase, and it is but obvious, yes or no? मान लीजिए, मान लीजिए ये बच्ची, ये बच्ची सीए बन गई, पहला पैकेज 9 लाख रुपए। आप सबको पता हो नहीं हो पता हो, आपको पैकेज ही पहला 9 लाख का मिलता है। 9 लाख के नीचे अगर कोई आता है इंस्टीट्यूट उसको एक्सेप्ट भी नहीं करता। If you don't know, sir 5 lakh गए जमाने, चिल्लर के लिए नहीं बने हो तुम लोग। 5 लाख को चिल्लर, जो बोल रहा हूँ सुन लो, एक्सपीरियंस के साथ बोल रहा हूँ, अटेम्प्ट लगा के, ठीक है। अब इस बच्ची को मिले 9 लाख रुपीस पहली पहली बार, यू नो, 3.5 साल की भुखमरी गरीबी के बाद, दिन रात संडे मंडे बर्थडे गवाने के बाद इसको 9 लाख रुपए मिले, ठीक है। तो ये 9 लाख लेके जा ही रही थी, इतने में एओ आया। कौन आया? एओ। एओ आकर के बोलता, ओ मैडम, छ, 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 लाओ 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 ना, तुमको मिला मेरे को भी चाहिए, दो। ऐसा क्या कर रहे हो भाया? This is the first time I am earning, no. Madam देखिए, income tax फर्स्ट टाइम और सेकंड टाइम वालों को डिफरेंशिएट नहीं करता। आपका एक बार है या कई बार है, देना तो आपको पड़ेगा। ओ भाया मैं तो आपकी डेली कस्टमर हूं ना भाया। अरे पहली बार रजिस्ट्रेशन कराया दीदी आपने, देखिए मैम देना तो पड़ेगा। मुझसे क्यों, उधर अंबानी जी इतना कमा रहे हैं उनसे लो ना, दैट रणबीर कपूर से इतना कमा रहे हैं उनसे लो ना, विज्जू से कमा रहे हैं उनसे लो ना।
उनको भी छोड़ा नहीं है हमने, पर आपको भी देना पड़ेगा, अंडरस्टैंड। बट एक बात समझ आइए, अंबानी जी जो कमा रहे हैं और ये जो कमा रही है, is there a difference? So who will be paying higher tax? That is called as progressive. Now when I come to regressive, what do you mean by regressive? Regressive का मतलब होता है इररिस्पेक्टिव ऑफ इनकम और क्लास और category you have, you have to bear the same tax. तो अगर आप देखेंगे, अगर ये बहुत रिच फैमिली से आ रहा है और ये उतने रिच फैमिली से नहीं भी आ रहा है, तो दोनों का जीएसटी रेट सेम है। समझ में आई बात? तो जीएसटी दैट इज रिग्रेसिव taxation कभी भी डिफरेंस क्रिएट नहीं करता आपके इनकम के बेसिस पे। It is common to all. So regressive का मतलब क्या होता है बेटा? रिग्रेसिव का मतलब होता है कॉमन टू ऑल। आप एक गुड्स लो तो भी उतना ही tax लगेगा, पचास गुड्स लो तो भी उतना ही tax लगेगा। समझ में आ रही है बात? ये डिफर नहीं होगा कि भैया आपने एक बॉल लिया क्रिकेट खेलने के लिए, आपने एक बॉल लिया और आपने दो बॉल लिए, तो इसमें डिफरेंस नहीं होगा, it will remain same. Higher the income higher the tax. देखो तुम लोग मेरे को बिगाड़ रहे हो, हाँ, बाद में तुम ही मेरे को बोलोगे कि आपने हमें बिगाड़ा है। Higher the income higher the tax. So DT progressive basis पे होता है, आईडीटी रिग्रेसिव बेसिस पे होता है। क्लियर है? बहुत क्लियरली अंडरस्टैंड हुआ दोनों के बीच का डिफरेंस? अच्छा एक मिनट सुनो, direct tax के एग्जाम्पल्स बताओ सर, और डीप में जाओ, direct tax के एग्जाम्पल्स बताओ। क्या आपको पता है direct tax के एग्जाम्पल? पहला है Income tax, जिसको हम direct tax भी कहते हैं, ये तो हमको पढ़ना ही है। क्या आपको पता है एक वेल्थ tax भी था? वेल्थ tax था, अब क्या हो चुका है? एबॉलिश। अब क्या हो चुका है? एबॉलिश। ये वेल्थ tax क्या था? बड़ा अजीबोगरीब tax था सर भारत के अंदर में। पूछो कैसे? ये भाई नाम क्या तेरा? निलय। निलय पहले इनकम कमाए तो इसको Income tax देना होता था। वेल्थ tax क्या था, एक शॉर्ट में समझाना हूं आपको। इसको Income tax देना होता था। फिर इस वेल्थ से इसने क्या कर दिया, बिल्डिंग बना दिया, गाड़ी ले ली, यॉट ले लिया, यस, जमीन खरीद ली। अब इसके पास वेल्थ आ गई। अगर ये वेल्थ बीस लाख के ऊपर की थी तो इसको वेल्थ tax भी देना था। ये आदमी बोलता था ये क्या, क्या जस्टिस है, ये Income tax तो भरा ना, उसी इनकम से वेल्थ बनाई। सर का वेल्थ है ना, यू हैव टू हाउसेस, लोगों के पास एक नहीं है, दो tax. अरे पर मेरी क्या गलती है उसमें?
सबका साथ सबका विकास। तो ये टेक्निकली डबल taxation था। 2017 में अरुण जेटली सर ने इसको एबॉलिश कर दिया। बोले यार ये गलत है, आदमी कमाता है इसलिए कि वो वेल्थ बनाए, और तू वेल्थ बना रहा है तो तुमने उस पर भी tax लगा दिया। क्या आप जानते हैं Income tax में मरने पे भी tax था? Don't tell me you don't know. मरने वाले को तो छोड़ दो। हाँ, एक ड्यूटी था, आप अपने दादाजी से पूछेंगे ना तो उनको ये याद रहेगा। इसको कहा जाता था एस्टेट ड्यूटी। एस्टेट ड्यूटी आप अपने दादाजी से पूछिएगा, उनको ये जरूर याद रहेगा, ये भी अबॉलिश किया। तो एज ऑफ नाउ डीटी के अंदर में सिर्फ Income Tax ही है जो वर्क कर रहा है। अब ये एस्टेट ड्यूटी क्या था, इसके बारे में भी तुम जानना तो चाहोगे ही, बोलो हाँ, क्योंकि अपना मोटो क्लियर है, पढ़ो तो हद कर दो, जाओ तो एकदम डीप में जाओ कि भाई किसी ने सिर्फ पूछने का अपन पांचों पॉइंट बताएँ। तो मरने पे tax क्या था जरा समझिए। अब ये नील, नील है ना, हाँ, अब ये नीले ने इनकम कमाई, पहले वो Income Tax देता था, फिर इसने वेल्थ बनाई कि भाई मेरे बच्चों के लिए, राइट, मेरे जो 15-20 बच्चे रहेंगे उनके लिए, वो इस पे वेल्थ tax देता था, बराबर है। अब सपोज नीले बोला अब मेरे को यू नो स्वर्ग में जाना है, वो निकल गया। अब इनहेरिटेंस में प्रॉपर्टी इसके बच्चे के पास जाती थी, उदय के पास, नीले का बच्चा उदय। अब इनहेरिटेंस में ये प्रॉपर्टी किसके पास जाती थी? उदय। उदय बेचारा है अपने, अपने डैड को याद करके इधर रो रहा है, Income Tax डिपार्टमेंट वाले आते थे, उदय हमें पता है नीले बहुत अच्छा आदमी था, but you need to pay tax. किस बात का? अब किस बात का tax? देखो इनहेरिटेंस में जो तुम्हें प्रॉपर्टी मिली है ये तो तुम्हें अननेचुरल गेन हुआ ना, एस्टेट मिली, एस्टेट पे ड्यूटी। अरे मेरे बाप ने भरा ना, जीते जी Income Tax भरा, वेल्थ tax भरा, मेरी क्या गलती हो, मेरे को देके गया। देख गलती तेरी नहीं है, तू अपने आप को गलती मत समझ। अरे मेरा वैसा बोलने का भी नहीं, पर एस्टेट तो तेरे को मिली ना बेटा, you are subject to tax. मतलब आदमी मरता था, अपनी एस्टेट किसी को देके जाता था, उस पर ही एस्टेट ड्यूटी लगा देते थे। इसको भी कैंसिल किया गया। आई होप आप दोनों समझे वेल्थ tax और एस्टेट ड्यूटी क्यों कैंसिल हुआ, रादर देन जस्ट समझो कि कैंसिल हुआ। समझ में आई बात? Because it was a draconian tax. Same चीज के ऊपर आप मल्टीपल टाइम अलग अलग नाम से लगा रहे हो, नाम बदलने से काम थोड़ी नहीं बदलता है।
आईडीटी, आईडीटी की एग्जांपल क्या है? पहले बहुत सारे थे, अब दो ही है, जीएसटी एंड कस्टम। यशवंत सर बता देंगे आपको आगे चल के। So as of now we are dealing only in income tax when it comes to direct taxes, which is handled by who? Handled by who? CBDT. Clear है मालिक? सो चलो, क्या मेरे बच्चे को क्लियर है दोनों के एग्जाम्पल? हाँ, तो हम कौन से वर्ड में थे? Tax. Tax में पहली चीज पड़ी tax और ड्यूटी नाम के वर्ड के बीच में फर्क क्या है। दूसरी चीज पड़ी direct tax और इनडायरेक्ट tax क्या होता है। अब तीसरी चीज, तीसरी चीज sir, component of tax. Sir क्या tax में सिर्फ tax कलेक्ट होता है? Component of tax. Sir क्या tax में सिर्फ tax कलेक्ट होता है? Well the answer is no. Tax में सिर्फ tax कलेक्ट नहीं होता। क्या tax में सिर्फ tax कलेक्ट होता है? Well the answer is no. Tax में सिर्फ tax कलेक्ट नहीं होता। Tax में बेटा तीन चीजें होती है, ध्यान से समझना, आज बहुत अच्छे से समझा रहा हूं, tax कैलकुलेशन में काम आएगा एवरीवन। एक होता है tax, दूसरा होता है सरचार्ज और तीसरा होता है सेस। स्पेलिंग है सी ई एस एस, है ना? कुछ अलग मत बोलना चालू कर देना हैबिट के हिसाब से। Tax में तीन चीजें होती है। Tax में हम सिर्फ tax नहीं लेते, tax में तीन चीजें होती है, tax, सरचार्ज एंड सेस। ठीक है, सो आओ अंडरस्टैंड व्हाट इज tax. ये तो हम पहले ही देख रहे हैं, direct tax और इनडायरेक्ट tax. This is a obligation to be made to government, yes और no? Tax is a obligation to be made to given to government, obligation to pay to government, this is tax. अच्छा, जो tax लगता है आपके हिसाब से पूरी income tax में चल जाती है या percentage of income is subject to tax? A percentage of income is subject to tax. ठीक है, अभी हम इस पर डिस्कशन नहीं कर रहे कौन सी इनकम टैक्सेबल है कौन सी नहीं, सब आएगा। मैं लिटिल स्लो हूं पर डीप तक के जाता हूं सब्जेक्ट सिखाने में।
ठीक है, प्लीज मत बिगड़ो, मेरी बात सुनो। और जितने बच्चे ऑनलाइन बैठे हैं, ये छोटे-छोटे वीडियो क्लिप निकाल के प्लीज यूट्यूब पे डालना बंद करो। <laughs> मैं, मैं ऑलरेडी बहुत वायरल हूँ, मेरे को नहीं चाहिए और वायरल। यस, पिछले बार ऐसा हुआ था, पिछले बार का हमारा एक बैच था, पिछले बार का नाम पर्शियन बैच था। हाँ, तो पिछले बार ऐसा हुआ था कि उसमें का एक वीडियो कुछ अच्छा ही वायरल हो गया, तो तन्मय भट्ट ने भी डाल दिया, तो वो, वो अलग अलग गेम हो गया, मेरे को खुद को नहीं समझ में आया। तो प्लीज ऐसा कुछ भी ना करें। यस, क्योंकि क्या है, ये जो वायरल कंटेंट है ये मेरे घर वाले भी देखते हैं, ठीक है। तो इधर कुछ नहीं होता, इधर तुमको सबको मजा आता, उधर से मेरे को फोन आता कि भाई लेक्चर में ये सब बोलना पड़ता है क्या। अभी उनको कौन समझाए, समझता ही यही है बच्चों को। <laughs> अब बच्चा दिन जिस बारे में दिन रात सोच रहा है, सॉरी रात दिन सोच रहा है, obligation to pay government, it is a percentage of income which is subject to tax. अब मैं आता हूं दूसरी चीज समझाने के लिए। अच्छा, आपको अगर याद हो, चलो इंटरलिंकिंग करते हैं। Is tax divided between centre and state? Divided in centre and state and it is kept in CFI. Bracket में लिखो CFI is Consolidated Fund of India. CFI is Consolidated, Consolidated Fund of India. Sir ये कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया क्या होता है? जैसे हम कोई बैंक अकाउंट बनाते हैं, भारत सरकार जितना भी टैक्सेस और ड्यूटीज कलेक्ट करती है इसको आरबीआई के पास एक कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में रखती है। आरबीआई के सुपरविजन में कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में रखती है। तो भारत सरकार जितना भी रेवेन्यू कलेक्ट कर रही है in the name of duties, taxes etcetera, ये सब एक जगह जाता है। दी कंसोलिडेटेड जितने जगह से आ रहा है fund of who, prime minister India, to be utilized for India. समझ में आ रही है बात? सो सेंटर और स्टेट के बीच में डिवाइड किया जाता है और इसे रखा कहां जाता है? तो जैसे सरकार ने कलेक्ट किया इसको सीएफआई में डाल दिया। सीएफआई के बाद प्रेसिडेंट डिसाइड करता है इसको डिस्ट्रीब्यूट किसको कितना करना है। समझ में आई बात? तो consolidated fund is nothing but an account which is maintained under the supervision of RBI. Clear है? अब आते हैं हम दूसरे कंसेप्ट के ऊपर, सरचार्ज। आखिर ये सरचार्ज क्या है और इसके पीछे की एक जबरदस्त हिस्ट्री भी बताता हूं जो बड़ी काम की है।
सरचार्ज का मतलब होता है एडिशनल लेवी। सरचार्ज का मतलब क्या होता है बोलो बेटा? एडिशनल लेवी। अब ये एडिशनल लेवी का मतलब क्या है? एडिशनल लेवी का मतलब ये है कि जो लोग एक्स्ट्रा कमा रहे हैं उनसे थोड़ा सा एक्स्ट्रा कलेक्ट किया जाता है in the name of surcharge, in the name of surcharge कि भैया एडिशनल लेवी, तुमने अगर एक लिमिट के ऊपर कमाया, तुमने अगर एक लिमिट के ऊपर कमाया तो तुमको थोड़ा एक्स्ट्रा देना पड़ेगा because you are earning high. Yes, तो जो एच एन आईज होते हैं, जो ज्यादा कमा रहे हैं, ये सरचार्ज पे करते हैं। अभी जैसे कि आप समझ लीजिए अभिषेक सर, ठीक है, अभी एक शेयर था लास्ट टाइम ही, ही earn 90 lakh rupees in that share. हाँ, अभी एक था 5 स्टार करके एक शेयर था, ही लेजिट अर्न 90 लैक्स। अब इसमें 90 लाख रुपीज उसने कमाया। एक आम आदमी मेरे जैसा कमा सकता है क्या? नो। ठीक है, तो आम आदमी अपन लोगों के जैसे कमा सकता है क्या? नहीं। अब वो उनने कमाया 90 लाख जो उनने कमाया, सरकार कहती है अगर कोई 50 लाख से ऊपर कमा रहा है, 1 करोड़ से ऊपर कमा रहा है, 2 करोड़ से ऊपर कमा रहा है, मैं इनकम की बात कर रहा हूं, रिसीट की नहीं, मैं 10 रुपए की बात नहीं कर रहा, 6 रुपए वाली बात कर रहा हूं कि अगर कोई इनकम ज्यादा कमा रहा है आफ्टर ऑल इट्स एक्सपेंसेस, तो उसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हमारे मोदी जी ने कहा था मैं अमीरों से लूंगा और गरीबों को दूंगा। तो अमीर उस टाइम समझ नहीं पाए कि मोदी जी कह क्या रहे हैं। <laughs> अमीर उस टाइम समझ नहीं पाए मोदी जी कह क्या रहे हैं। उन्होंने कहा था भाई और बहनों मैं अमीरों से लूंगा गरीबों को दूंगा। अब लोग समझ ही नहीं पाए उस टाइम मोदी जी क्या क्या रहे हैं। बाद में जब Income Tax पड़ा उनको समझ में आया कि उनके सर चार्ज हो गया है। उनका क्या हो गया है? सर चार्ज हो गया है। मतलब tax तो देना ही देना है, tax के अलावा एक और एडिशनल परसेंटेज देना है। This is called as surcharge. Yes, अब बताता हूं मैं आपको क्या गेम किया, मैं आपको समझाता हूं। थोड़ा सा हिस्ट्री समझिए, डीटी में समझ नहीं पड़ता है। 2014, अब की बार 2014 में आए, मोदी जी ने स्लोगन लगा दिया कि भैया मैं अमीरों से लूंगा गरीबों को दूंगा। लोगों को समझ नहीं आया क्या किया। फिर Income Tax में उन्होंने क्या किया, स्लैब रेट सेम रखे, tax रेट सेम रखे और सिर्फ सरचार्ज को बढ़ा दिया। क्या गेम खेला जरा देखना। Income tax के रेट सेम रखे और सरचार्ज को बढ़ा दिया। अब पूछो मोदी जी ने ऐसा किया क्यों? क्योंकि tax जो होता है ना बेटा, वो सेंटर और स्टेट में डिवाइड होता है, सरचार्ज सिर्फ सेंटर के पास रहता है।
तो आज जो आप इतनी स्कीम देख रहे हो जिसमें बाकायदा सिर्फ मोदी जी प्रमोट हो रहे हैं, दिस इज ओनली बिकॉज ये पैसा किसी स्टेट के पास है ही नहीं। इतना फैंटास्टिक दिमाग लगाया, बोला पैसा सिर्फ सेंटर के पास रहेगा, किसी स्टेट का दखल अंदाजी नहीं चाहिए। तब जाकर के क्लीन गंगा प्रोजेक्ट, स्वच्छ भारत अभियान एंड एटसेट्रा एटसेट्रा के लिए पैसा बना। समझ में आई बात? सो फैंटास्टिक ब्रेन, उन्होंने ये किया ही नहीं कि भैया मैं स्टेट में डिवाइड करूंगा, नहीं तो हर स्टेट आकर के क्या करेगा, पैसा मांगेगा और मुफ्त की रेवड़ी बांटेगा। चाहिए ही नहीं, पैसा सेंटर के पास रहेगा, हमारे दिमाग में कुछ स्कीम है, हम स्कीम चलाएंगे। तो आज जो आप इतनी स्कीम देख रहे हो, ये अलग-अलग जगह, फिर इतने अलग-अलग जगह इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स बिल्ड हो रहे हैं, ये सब कहां से आ रहा है? Surcharge. Are you getting the point? So what is surcharge? Surcharge is an additional levy. It is collected if income exceed a limit. तो आपकी इनकम अगर एक लिमिट के ऊपर चल जाए तो हमको सरचार्ज देना पड़ता है। It is only kept by union. It is only kept by union and it is a part of CFI. पैसा ये भी CFI में ही जाएगा, पैसा ये भी कहां जाएगा? CFI में ही जाएगा, पर जितना सरचार्ज के नाम से कलेक्ट हो रहा है उतना सरकार के पास ही रहेगा, वो डिवाइड नहीं हो सकता। सर ऐसा कहां लिखा है? और सरचार्ज लगाने का पावर कहां से आया? आर्टिकल नंबर 270। आर्टिकल नंबर 270 टू द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भारत सरकार को ये पावर देता है कि tax के ऊपर आप क्या लगाओ? सरचार्ज। आप पूछोगे नहीं सर हमको भरोसा नहीं है, आप बताओ कहां लिखा है? वाह साहब लो, तुम्हारे लिए कुछ भी। आर्टिकल नंबर 271, मैंने यहाँ 270 लिखा है, आर्टिकल नंबर 271। चलो देखिए क्या लिखा है, मेरे साथ पढ़िए। पार्लियामेंट में at any time increase any duties or taxes by way of a surcharge for the purpose of union. समझ में आ रही है बात? तो ये जो पैसा है ये सिर्फ और सिर्फ कौन रखता है? Union. Yes, and proceeds shall form part of consolidated fund of India. तो इससे जो पैसा आएगा वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया का ही पार्ट है। सर पर फिर वो बाइफरकेट कैसे करते होंगे कि कितना tax का है कितना सरचार्ज? दोनों अलग-अलग कॉलम में भरते हो जिससे वो ऑटोमेटिकली सिस्टम बाइफरकेट करता है। ये समझ में आया सभी को? हाँ या ना?
साहब, बहुत बढ़िया। चलो, so come on revise with me. सबसे पहले क्या था बेटा? Tax, obligation to pay, it is a percentage of income, it is divided between centre and state. रखा कहां जाता है? सीएफआई। फिर आता है surcharge, surcharge is an additional levy, extra लगाने का पावर। पावर कहां से आया? आर्टिकल नंबर 271 से आपको ये पावर आया। रखता कौन है? सिर्फ यूनियन, लेकिन लगेगा तभी जब इनकम एक लिमिट से ऊपर जाती है। आपके मन में अभी बहुत सवाल आएंगे कि सर इनकम किस लिमिट के ऊपर गई तो सरचार्ज लगता है। मैंने आपसे क्या कहा? रुक जाओ, सब्र करो, पहले बेस क्लियर करो, फिर आगे का सब समझाऊंगा कि कब लगता है, क्या लगता है। इसके ऊपर मोर देन 20 प्रॉब्लम सॉल्व करोगे तुम, तो होल्ड इट। फिर तीसरा आता है सेस, जिसको आज बोला जाता है today called as HEC, that is health and education cess. आज इस सेस को Income Tax में बोला जाता है हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, बराबर। इसको क्या बोला जाता है? Health and education cess, HEC short form. हम पूरे Income Tax में इसका शॉर्ट फॉर्म ही यूज करेंगे HEC, which is also allowed, ठीक है, HEC। अब ये सेस क्या होता है? Cess is also an additional levy, लेकिन ये सिर्फ स्पेसिफिक पर्पस के लिए पूरा किया जाता है। मतलब सरकार ने क्या किया है, एक इमरजेंसी रिजर्व नाम की चीज बनाई है जिसको ये लोग सेस कहते हैं, वेरिन इसमें जितना पैसा कलेक्ट होगा वो सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज होगा, वो सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज होगा। 2015 में जब पहली बार, अ, यू नो मोदी जी आए 14-15 के अंदर में, इन्होंने बोला कि भैया हमारी सरकार की दो प्रायोरिटी है। पहली प्रायोरिटी है स्वास्थ्य और दूसरा प्रायोरिटी है एजुकेशन। तो इसलिए इसको कलेक्ट किया गया हेल्थ एंड एजुकेशन सेस। मैं आज आपको बताऊं ये पैसा कहां यूज हो रहा है। आपने कंसेप्ट सुना होगा Sarva Shiksha Abhiyan, mid day meal scheme, जिसके अंदर में अंडर प्रिविलेज बच्चों को क्या किया जाता है, एजुकेशन और मील्स प्रोवाइड किए जाते हैं। इसका पैसा कहां से आ रहा है? HEC। दूसरी बात, आपने कोविड के दौरान टोचन लगाए दो, यस, बहुत सारे लोगों को पेड वैक्सीनेशन मिला इलीगली, बट मैक्सिमम लोगों को जो ये वैक्सीनेशन था ये फ्री था। लेकिन ये वैक्सीनेशन खरीदा तो है ना हम लोगों ने, किससे? सीरम इंस्टीट्यूट से। यस नो, पूनावाला ग्रुप। सरकार ने पूनावाला ग्रुप को पैसे तो दिए होंगे, पैसे आए कहां से इतने लोगों को वैक्सीन लगाने के लिए? सेस। इतने सालों से हेल्थ एंड एजुकेशन के ऊपर क्या किया जा रहा है, खर्चा किया जा रहा है, उसको कलेक्ट किया जाता है in the form of cess. लेकिन क्या आप जानते हैं ये सेस का पैसा can be used only for specific purpose. देख, tax का पैसा तू इंफ्रास्ट्रक्चर में लगा दे, कोई तकलीफ नहीं है। सेस से आने वाला पैसा सिर्फ हेल्थ और एजुकेशन में ही लगा पाएगी सरकार, सिर्फ हेल्थ और एजुकेशन के लिए ही यूज हो पाएगा। It is collected as a percentage of tax. Tax का एक परसेंटेज सेस होता है, tax का एक परसेंटेज क्या होता है बेटा? Cess. And it is also the part of CFI. ये भी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया का पार्ट है, ये भी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया का पार्ट है। Is that done? चलो रिवाइज। सर हम कहाँ हैं? हम दूसरे वर्ड पे हैं, tax. मैं सिर्फ tax वर्ड को खोले जा रहा हूं कि भाई tax और ड्यूटी के बीच में फर्क क्या है, tax के टाइप कितने होते हैं, क्या tax में सिर्फ tax होता है या tax के अलावा भी और कुछ कलेक्ट होता है। तो tax में कितनी चीज कलेक्ट होती है बेटा? तीन। बोलो कौन सी? Tax, सरचार्ज, सेस। ये तीनों को मिला के बोला जाता है tax. समझ में आ रही बात? तो Income Tax में सिर्फ tax नहीं है ब्रो, tax, सरचार्ज, सेस। पर सरचार्ज हर केस में एप्लीकेबल होने वाला, पर सेस हर केस में एप्लीकेबल होगा। मतलब सरचार्ज तभी लगता है when the income exceed a prescribed limit, cess लगेगा ही लगेगा हर केस में। So if there is 1 rupee as tax, there will also be HEC। समझ में आ रही है बात? There will also be HEC। तो अगर आपको tax कैलकुलेशन करने बोला तो क्या मेरा बच्चा सिर्फ tax निकालेगा या applicable surcharge if any and HEC भी निकालेगा? बोथ यस और नो। सरचार्ज तभी when income exceed the prescribed limit, HEC तो लगाना ही लगाना है। क्लियर है मालिक? हाँ, कहाँ है हम? दूसरे वर्ड पे। सर आपको एक बात पता है, फाउंडेशन में ना इतने में यूनिट खत्म होता था, <laughs> एक ही वर्ड को खोदे जा रहे हो। चलो हाँ, तो खत्म हो गया ना, कि और भी कोई कंसेप्ट बचा है आपके हिसाब से? आइए सर देखते हैं आपके नोट्स में। देखिए सबसे पहले tax एंड ड्यूटी दिख रहा है, have we done this? Yes. फिर सरचार्ज एंड सेस दिख रहा है, have we done this? फिर डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट tax दिख रहा है, have we done this? शानदार। आओ बेटे, अब हमने दूसरा वर्ड खत्म किया, tax. तो पहला वर्ड पढ़ा हमने एक्ट, एक्ट के बाद पढ़ा tax. अब मैं तीसरा वर्ड पढ़ाने जा रहा हूं आप सबको, 1961। रुको जरा, कितने बार कहा है, जब तक तोड़ेंगे नहीं छोड़ेंगे नहीं। सर एक बात बताओ, सर एक बात बताओ, मतलब 90, ये बचपन से चल रहा है सर हमारे साथ, फाउंडेशन से चल रहा है। उठा करके 1872 का लॉ पढ़ा दिया, 1932 का लॉ पढ़ा दिया। अबे जब हम धरती पे थे ही नहीं तब के लॉ क्यों पढ़ा रहे हो? I guess आप सब 2000 के बाद वाली कैटेगरी में हैं, यस और no, right? The beautiful years, the golden eras, ठीक है, हम नाइन्टीज वाले होंगे, हमारा अलग रुबाब है थोड़ा, हमने सदी बदलते देखा है सर। तो मतलब 2 साल पुरानी मैं शर्ट नहीं पहनता, 2 साल पुरानी मैं गाड़ी नहीं चलाता, 2 साल पुरानी 1961 का लॉ 2023 में पढ़ा रहे हो, क्या लॉजिक है? लॉ नहीं बदलता बेटा, लॉ में सिर्फ amendment आते हैं। टेक्निकली Income Tax हर साल अपने आप को पूरा अपग्रेड कर देता है, और इसके अंदर में क्या आते हैं? अमेंडमेंट्स। इसके अंदर में क्या आते हैं? अमेंडमेंट्स। अमेंडमेंट्स कहां से आते हैं? Budget. हर साल क्या आता है बेटा? Budget. तो आइए अब 1961 का लॉ हम अभी पढ़ रहे हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है बोलो बेटा? Budget. आइए अब आपको समझाते हैं Budget क्या होता है। जिंदगी में पहली बार समझो कि क्यों फरवरी में हर सीए प्रोफेशनल्स आपके डैड टीवी को स्टिक होते हैं। Budget जी tax के साथ ही कलेक्ट होता है, अलॉन्ग विद द tax. मतलब जब आप tax कैलकुलेट करते हो उसी के साथ आप सेस भी पे करते हो। नेक्स्ट इज Budget. हाँ जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा व्हाट इज Budget? फाउंडेशन में तुमने पढ़ा है, what is Budget? Is Budget an estimate about future outflow, और is Budget is an estimate about future inflow and future outflow? Yes और नो, राइट? अच्छा, अब हम कौन से Budget की बात कर रहे हैं? क्या हम जो नॉर्मल Budget बनता है उसकी बात कर रहे हैं, या हम बात कर रहे हैं फाइनेंस Budget की, या हम बात कर रहे हैं फाइनेंस Budget की? फाइनेंस Budget की बात कर रहे हैं। सर Budget हर साल आता है और Budget क्या लेके आता है? अमेंडमेंट्स। Budget क्या लेके आता है बोलो बेटा? अमेंडमेंट्स। अब ये जो अमेंडमेंट्स होते हैं, ये जो अमेंडमेंट्स होते हैं, ये अमेंडमेंट्स की एप्लीकेबिलिटी होती है। ध्यान से सुनना, Budget के दो टाइप होते हैं, देर आर टू टाइप्स।
एक होता है फाइनल Budget, दूसरा होता है इंटरिम Budget। बात समझना सर, Budget कब आता है? Budget आता है बेटा every year on first Feb. हर साल फर्स्ट फेब को आपका Budget आता है। इट इज प्रेजेंटेड बाय, बोलो, finance minister. It is presented by finance minister. Sir budget कौन से एक्ट के हिसाब से बनता है? एनीवन? Budget कौन से एक्ट के हिसाब से बनता है? एनीवन? हाँ हाँ बोलो बोलो। अरे गलत रहेगा चलेगा यार, कोई तकलीफ नहीं है, बोलो तो सही। FRBM act, income tax act. Sir the budget is prepared as per FRBM act, fiscal responsibility and budget management act. बहुत सारे बच्चों को लगता है ये फाइनेंस एक्ट से बनता है, गलत है। The budget is prepared as per, it is prepared as per FRBM act. FRBM, fiscal responsibility and budget management act 2003, latest updated. So budget is prepared as per Fiscal Responsibility and Budget Management Act 2003. Yes, तो चलो जल्दी से बताओ, Budget कौन से साल में आता है? हर साल आता है। कितने तारीख को आता है? फर्स्ट फेब को ही आएगा। सर ये डेट चेंज नहीं होती क्या? नहीं होती, फर्स्ट फेब को ही Budget आता है। कौन प्रेजेंट करता है? Finance minister. प्रिपेयर कौन से एक्ट के हिसाब से होता है? एफआरबीएम। एफआरबीएम का फुल फॉर्म क्या है? Fiscal responsibility and budget management act. क्या आप जानते हैं ca final के बाद टेक महिंद्रा ने इसको अपने इंटरव्यू क्वेश्चन में दो बार पूछा है, budget is prepared as per which act. Tom Tom ने एक बार पूछा है, budget is prepared as per which act. समझ में आ रही बात? इंटरव्यू क्वेश्चन नहीं है। अच्छा, Budget दो प्रकार के बनते बेटा, एक है फाइनल Budget, दूसरा है इंटरिम Budget। Budget कितने प्रकार के है? दो। एक है फाइनल Budget, दूसरा कौन सा है? इंटरिम Budget। अब इंटरिम Budget कब आता है? इंटरिम Budget आता है in the year of election.
In the year of election. Election के साल आपको इंटरिम Budget देखने को मिलता है। So technically in the year of election there are two Budget. एक Budget आता है, फर्स्ट Budget आता है इंटरिम Budget. ये जो इंटरिम Budget होता है ये फरवरी में ही आ जाता है, पर अगर आप देखेंगे, अगर आप देखेंगे ये जो इंटरिम Budget होता है ये फर्स्ट फरवरी को ही आ जाता है। ठीक है, थोड़ा और जूम करूं, इतना ठीक है बेटा, सभी को दिख रहा है? ओके। सो जो इंटरिम Budget है, Budget के साल में दो, अभी जैसे मैं आपको बताऊं, आई गेस अगले साल इलेक्शन है, तो 2024 में आपको देखना दो Budget देखने को मिलेंगे। एक होगा जो फरवरी में ही आ जाएगा, क्लियर है? तो जो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट है, एनडीए गवर्नमेंट, राइट, मोदी सरकार, ये अपने कर्तव्य के हिसाब से एक फरवरी को Budget लेके आ जाएगी, पर इस Budget को कहा जाएगा इंटरिम Budget. फिर आपको अगर पता हो तो मार्च से इलेक्शन चालू होते हैं जो जून एंड तक खत्म होते हैं हर स्टेट में। यस, अब फिर जो भी नई सरकार बनेगी, फॉर एग्जाम्पल या तो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट रिपीट होगी या तो न्यू गवर्नमेंट आएगी, एज द केस में भी, तो जो भी नई सरकार बनेगी वो फिर दूसरा Budget लेके आते हैं, वो फिर दूसरा Budget लेके आते हैं, इसको हम कहते हैं फाइनल Budget. और ये कहीं ना कहीं जुलाई या अगस्त में आता है, डिपेंडिंग अपॉन द टाइम। जब भी उसके बाद में न्यू गवर्नमेंट अपना पहला सेशन लेके आएगी तब फाइनल Budget. यानी टेक्निकली इंटरिम Budget कब से कब तक के चल रहा है? फरवरी से जब तक नया नहीं चल जाता, जून जुलाई तक के चल रहा है। और फिर जो फाइनल Budget आ रहा है वो जुलाई से लेकर के कब तक चलता है? अगले मार्च। समझ में आ रही बात? और फिर तो अगले पांच साल फाइनल Budget आना ही आना है। तो in the year of election you get two budgets. कौन से budgets? Interim as well as final. Final Budget आपको कब मिलता है? Every year on first April, sorry first February, every year on first February. फिर इलेक्शन जैसे ही खत्म हुआ, इसके आगे हर चार साल सिर्फ एक ही Budget आने वाला है, दैट इज फाइनल Budget. एक फरवरी को आ जाएगा। जो भी नए फाइनेंस मिनिस्टर होंगे वो लेके आते रहेंगे। यस और नो? Budget समझ में आया? तो हर साल बताइए, 1961 का लॉ आप 2023 में पढ़ रहे हैं, क्यों? क्या टेक्निकली लॉ बदल रहा है या लॉ सिर्फ अमेंड हो रहा है? अमेंड। amendment कहां से आते हैं? Budget से। एवरीबॉडी, Budget कितने प्रकार के रहते हैं? दो। एक रहता फाइनल, दूसरा रहता इंटरिम। 2023 में जो Budget आया होगा फाइनल होगा, 2024 में जो आएगा इंटरिम एंड फाइनल, दो आएंगे। जो इंटरिम रहेगा टेक्निकली वो फरवरी से जून तक वर्क करेगा और जुलाई से जो भी नई सरकार अपना Budget बनाएगी वो चालू हो जाएगा। यस और नो? अच्छा जी सर, सर सर Budget क्या लेके आता है? Budget brings amendment. Amendment का मतलब क्या होता है सर?
amendment, amendment का पहले मीनिंग समझो। Amendment are the changes proposed in budget. Amendment are the changes proposed in budget. तो Budget के अंदर में जो भी चेंजेस प्रपोज होते हैं उसको हम कहते हैं कि ये amendment आया है। यस और नो? सर हमें भी देखना है, कौन से वेबसाइट पे मिलेगा? W W W dot union budget dot N I C dot in. तो अगर आपको देखना है ये Budget तो आपको दिखता है union budget dot nic dot in की वेबसाइट के ऊपर। हर साल जो भी Budget आता है प्रेजेंट होते ही तुरंत वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाता है। सरकार की वेबसाइट है, वहाँ से डेटा निकल जाता है पूरा का पूरा। सर इस साल कितने amendment आए हैं, मतलब जो हमको पढ़ने हैं? 122। कितने? 122। सो सारे हमको पढ़ने हैं। 80 सिर्फ। हाँ मतलब 80 तो पढ़ने ही पड़ेंगे। वैसे तुम क्या को इतना हो कर रहे हो, तुम्हारे लिए तो पूरा सब्जेक्ट ही नहीं है, पूरा सब्जेक्ट ही amendment है तुम्हारे लिए, तुमको क्या फर्क पड़ रहा है पिछले साल क्या था, इतना रिएक्ट कर रहे हो जैसे जबरदस्ती में ऐसा कुछ तो। अरे वैसे तुमको पूरा नया पढ़ना है, ये सब मालूम था क्या तुमको? ये सब सिर्फ वर्ड सुने थे तुमने आज तक के, हम इसको डिस्कस कर रहे हैं। यस और नो? अपन चाहे डायरेक्टली चालू पड़ जाए, लो बेटा tax कैलकुलेशन, हाँ स्टार्ट, मजा नहीं आएगा ब्रो। मजा तेरे को तब आएगा जब तेरे को ईच एंड एवरी वर्ड का मीनिंग पता हो, कब आ रहा, क्यों आ रहा, कहाँ से आ रहा, काय के लिए आ रहा, नहीं तो मतलब नहीं आएगा तेरे को। अब सुन, amendment आया, amendment में जो भी Budget आएगा Budget तेरे को amendment ला करके देगा। ये जो amendment रहेंगे ये तेरे को कौन सी वेबसाइट पे मिल जाएँगे? Union budget dot nic dot in, ठीक है, इस पे amendment मिल जाएँगे। Amendment का मतलब है चेंजेस, बराबर है। चेंजेस सिर्फ डीटी में होते हैं क्या तुम्हारे हिसाब से, या आईडीटी में भी चेंज करते होंगे? So changes in DT and IDT. Changes, क्योंकि जो amendment आते हैं ये दोनों तरफ के चेंजेस लेके आते हैं। चेंजेस जो आते हैं ये दोनों तरफ के चेंजेस लेके आते हैं, डीटी में भी लाते हैं, आईडीटी में भी लाते हैं। पेन नीचे रख दो और सिर्फ इस फैट ऑब्जेक्ट की तरफ ध्यान दो। कल मैंने एक सवाल छोड़ा था आपके लिए, सवाल रिपीट करो ना मेरे लिए प्लीज। और जिसको याद नहीं आ रहा वो जाके अपनी बुक पलटाए। एक्ट आया था 1961, रूल्स आए थे 1962, और ब्रो मैंने तेरे को बोला था ऐसा क्यों, और ये सवाल मैंने तेरे पे छोड़ दिया था और मैंने कहा था बेटा आज डिस्कस करूँगा, और देखो आज डिस्कस करूँगा, लॉजिकली समझाऊँगा, और तुम बोलोगे भाई फुल रिस्पेक्ट समझाऊँगा। वापस से सवाल रिपीट करो। एक्ट रूल्स, ये एक पॉइंट इधर रखा, ये दिख रहा है ये पॉइंट, ठीक है। Act contain provision of law, rules contain implementation of law. Everybody, ये रखा इधर, ठीक है, दिख रहा है ये, दिखना ही चाहिए। यहां क्या है? एक्ट 61, रूल 62। यहां क्या है? Act contain provision of law, rules contain implementation of law. ये जो भी है ये amendment से चेंज होते हैं। कैसे चेंज होते हैं? amendment. ये amendment रख दिया मैंने इधर, ठीक है। इधर क्या है? एक्ट रूल्स, इधर क्या है? Act contain provision, rules contain implementation. और ये जो भी एक्ट चेंज हो रहा है ये कैसे आ रहा है? amendment. यहां तक के ठीक है। अब सुन, हर साल Budget आता है, हर साल Budget आता है, हर साल Budget आता है। Budget 1 फरवरी को आता है। Budget जो होता है वो फाइनेंस मिनिस्टर प्रेजेंट करता है। ये जो Budget आता है इसके अंदर में direct tax के amendment as well as indirect tax के amendment आते हैं। ये amendment फाइनेंस एक्ट लेके आता है। ये amendment कौन से करना है कैसे समझेगा, ये amendment कौन से करने हैं कैसे समझेगा? तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लॉ मेकर लॉ बनाएंगे, लॉ इंप्लीमेंटर इंप्लीमेंट करेंगे, लॉ इंटरप्रेटर इंटरप्रीट करेंगे, तब जाके समझेगा नया amendment क्या करना है। कुछ भी सो याद आ रहा है क्या तेरे को amendment कैसे पता चलेगा? आज के दिन की शुरुआत ही वही थी हमारी कि भैया लॉ मेकर लॉ बनाता है एग्जिस्टिंग सिचुएशन को देखते हुए, लॉ इंप्लीमेंटर उसे इंप्लीमेंट करता है। कई बार जब झगड़े हो जाए तो झगड़ों के बाद वो वापस कम्युनिकेट करते हैं कि सर ये डिसीजन हमारे फेवर में नहीं रहा, अपडेट करो। तो इससे आए amendment. अब 122 amendment आए। जो आईडीटी के अमेंडमेंट्स है they are applicable from midnight unless otherwise provided. तो जो इनडायरेक्ट tax के amendment लेके आएंगे ना भाई साहब, ये उसी रात से लागू हो जाएंगे। लाइक पेट्रोल प्राइसेस रात 12 बजे से लागू। So changes in indirect taxes are generally applicable from midnight unless otherwise specified. तो अब तक के अगर कोई और डेट नहीं दी होगी तो ये बाय डिफॉल्ट है कि वो उसी रात से लागू हो जाएंगे। अगर कोई अलग डेट नहीं दी होगी, कोई तारीख अलग नहीं दी होगी, ये उसी रात से लागू हो जाएंगे। क्लियर है मालिक? डीटी के अमेंडमेंट्स, पेन डाउन। डीटी के amendments are applicable from first day of next year.
वापस से सुनिए मेरी बात को, डीटी के amendments first day of next year से लागू होते हैं, क्योंकि पूरा income tax assessment year आने वाले साल की लैंग्वेज में लिखा है। पूछो ऐसा क्यों? भाई करंट ईयर में तो तुम इनकम कमाओगे ना। अंडरस्टैंड, 1/4/2023 से लेकर के 31 मार्च 2024 तक के तो सिर्फ तेरी इनकम कंप्यूट होती रहेगी ना। 31 मार्च 2024 रात 12 बजे तक के तू धंधा करेगा वो इस साल में आएगा। तो 23 से लेके 24 तक का जो इनकम है वो तो इनकम कैलकुलेशन का होगा ना। क्या रात में 12 बजे tax पे करेगा? स्टॉप। Tax पे डिपार्टमेंट में होता है या डिपार्टमेंट को होता है? रात 12 बजे ओपन रहेगा गो बैंक? नहीं, यानी आपको टेक्निकली इस साल तो सिर्फ इनकम कंप्यूट करना है। अच्छा, 31 मार्च के अकाउंट्स भी 31 मार्च को फाइनल नहीं होते, वो इसके बाद होते हैं। यानी उस साल की इनकम पे tax क्या आप उस साल दे देते हैं या अगले साल देते होंगे? Make sense to you? वापस से सुनो, ऐसे कैसे समझा? बोल नहीं समझा, मैं वापस समझाएगा, वापस सुन। 1/4/2023 तेरा फाइनेंशियल ईयर चालू हुआ। हेलो हेलो हेलो, आवाज नहीं आ रही, ट्रिंग ट्रिंग, हेलो। 1/4/2023 से तेरा फाइनेंस एक्ट चालू हुआ, ये तूने 12 महीने इनकम कमाई, 31 मार्च 2024 को तेरा ईयर खत्म हुआ, अकाउंटिंग डन हो गई क्या? अरे जो बियर बार होगा वो तो रात में 31 मार्च 2024 को रात 12 बजे भी चालू है ना, 12 बजे तक का जो आखिरी बिल होगा वो भी तो इस साल में जाएगा ब्रो। यस, अभी अकाउंट सेटल हो गए? नहीं, अकाउंट सेटल भी टेक्निकली अगले साल होंगे। तो इस साल में आप सिर्फ इनकम कमाते हो, इस पे tax अगले साल देते हो। तो जिस साल में इनकम कमाई उसको कहा जाता है Previous Year. क्या कहा जाता है? जिस साल में इनकम कमाई उसे क्या कहा जाता है? जिस साल में इनकम कमाई उसे क्या कहा जाता है? जिस साल में इनकम कमाई उसे क्या कहा जाता है? अरे बंधो, जिस साल में इनकम कमाई उसे क्या कहा जाता है? उसके आगे के ईयर जिस साल tax पे करते हैं उसको बोलते हैं Assessment Year. उसको क्या बोलते हैं? वापस से, जिस साल इनकम कमाई उसको क्या बोलते हैं? और इस पे tax आगे के ईयर में पे होता उसको क्या बोलते हैं? सो क्या मैं इंग्लिश के इस लाइन को कह दूं income of previous year taxable in assessment year? फिर, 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 फिर समझ में आ गया तुमको? बोलो नहीं समझा। Income of previous year is taxable in, so whatever you will earn between 23-24, you have to pay tax between 24-25. तो आप बताइए income tax करंट ईयर की लैंग्वेज में लिखा होना चाहिए या आगे के साल में लिखा होना चाहिए?
मेक सेंस? क्योंकि Income Tax जो तुम पे कर रहे हो वो आने वाले साल में पे करना है, इसीलिए पूरा Income Tax की जो लैंग्वेज है वो Assessment Year में लिखी है। कौन से ईयर में लिखी है? असेसमेंट, आगे के साल में लिखी है। तो अब तू सोच के बता, एक्ट तो 61 में आ गया होगा, एग्जैक्टली इंप्लीमेंट कब हुआ होगा? Hence proved Act 1961, rules 1962, Act contain provision of law, rules contain implementation of law, logic. Bro, logic समझ में आया क्या? अरे आया क्या? How dare you, बोलो नहीं आया। वापस समझेंगे। तुम्हारा ध्यान था, मेरा नहीं था, मैं अपने आप को वापस समझा रहा हूं। विजय सुन, हाँ, हर साल 1 अप्रैल को क्या चालू होगा? ईयर चालू होगा। सुनो, एक, एक, ए भाऊ प्लीज बाजू, हाँ, कल हमने एक सवाल छोड़ा था, सवाल क्या था? एक्ट 61 रूल 62, ऐसा क्यों? ये सवाल इधर खड़ा है। Act contain provision of law, rules contain implementation of law, ये इधर खड़ा है। हर साल चेंजेस आते हैं, चेंजेस कैसे आते हैं? लॉ मेकर लॉ बनाता है, इंप्लीमेंटर उसको इंप्लीमेंट करता, तब जाके इंप्लीमेंटेशन में तकलीफ आती, वो बताता लॉ चेंज करना है, या फिर इंटरप्रिटेशन में केस आता तब वो समझाता कि लॉ को क्या करना है, change. Law maker, implementer and interpreter तीनों मिलकर लॉ को वो अमेंड करते। ये amendment आता Budget से। अब Budget में जो amendment आए वो लागू कब से होते? इनडायरेक्ट tax के amendment उसी रात से लागू हो जाते। लेकिन direct tax ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि पहले आप इनकम कमाओगे, इनकम पे tax दोगे। तो 1/4/2023 से लेकर के 31 मार्च 2024 तक के तो सिर्फ आप क्या कमाओगे? इनकम। अपनी इनकम डिटरमाइन करोगे, बुक्स ऑफ अकाउंट्स फाइनलाइज करोगे, तब पता चलेगा इनकम कितनी है। इसी साल tax पे कर दोगे। Tax कब पे करना है? अगले साल। जो इस साल की इनकम कमाई उस पर अगले साल। तो टेक्निकली आपको क्या लगता है, Income Tax करंट ईयर की लैंग्वेज में लिखा है या आने वाले साल की? जिस साल इनकम कमाया उसको क्या बोलते हैं? जिस साल में tax पे करोगे उसको क्या बोलते हैं? सो कहना है इसे income of previous year is taxable in assessment year, income of previous year is taxable in assessment year, income of previous year is taxable in assessment year. A don't do just chill, income of previous year is taxable in assessment year. हाँ, तो पूरा Income Tax करंट ईयर की लैंग्वेज में लिखा होगा या आने वाले साल की लैंग्वेज में लिखा होगा? ये बात क्लियर है? तो 1961 में जब पहली बार एक्ट लेके आया होगा, क्या 1961 से एक्ट लागू हो गया होगा? इंप्लीमेंट कब से हुआ होगा? रूल्स कौन से साल से आने चाहिए? हेंस एक्ट 1961, रूल्स 1962। भाई और बहनों, यही तो मैं तुम्हें कल समझा रहा था। बुक का पहला पेज, पहली लाइन फिर पढ़ो, अब समझ में आएगा यहां लिखा क्या है।
The act came into force on 1 April. मेरे प्यारे भाई और बहनों, कोई अदर एक्ट ऐसा नहीं मिलेगा कि दो हज़ार तेरह, तेरह का 2014 में लागू हो रहा कंपनीज एक्ट। हमारा ऐसा ही है, लिखा 61 है, चालू 62 से होगा। समझ आ रही है बात? अब आज कोई पूछे एक्ट 61 में आया, रूल 62 में आया, ऐसा क्यों? तो उसको कहना दो पूरे दिन लगते हैं समझने के लिए। आज जाना अपने Insta, Facebook, Twitter, Snapchat, Bumble सब जगह लगाना एक्ट 61 रूल 62। लोग पूछेंगे क्या है ये, क्या डाल रहा है? सीए थिंग्स। 4 घंटा बिताना पड़ता तब समझ आता है ये डिफरेंस क्या है। दिखने को एक दिखता है सिर्फ एक ईयर, समझने को 5 घंटा लगता, धीरे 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 धीरे। जब एक एक वर्ड में घुसोगे तो एंड में समझ में आता है इतना बड़ा गेम था। कळलं का? चांगलं वाटलं का? चांगलं वाटलं? रुको, खत्म नहीं हुआ, इधर आया, अभी तो शुरू हुआ है बेटा। हाँ, तो आईडीटी के amendment कब से एप्लीकेबल है? मालिक फुल रिस्पेक्ट। आज जाना अपने घर पे बताना, अपने दोस्तों को बताना, उसकी आंख में आंसू आ जाएंगे, बोले भाई रिस्पेक्ट। वो फाउंडेशन वाले कौले कौले बच्चे ना, अभी तुम बड़े हो गए, अभी तुम बड़े हो गए रे, वो फाउंडेशन के कौले वाले बच्चे। इधर एक्ट 61 रूल 62। हाँ भैया क्या रहता? डीटी जो होता है ना, थोड़ा एटीट्यूड है, इंटर में आ गए भाई तुम, हाँ। अगले साल लागू होता है। क्यों भैया ऐसा क्यों होता? ब्रो करंट ईयर में तो तू इनकम कमाएगा ना, इस इनकम पे tax अगले साल देगा। इनकम जब तक फाइनलाइज नहीं होगी उस पे tax कैसे निकलेगा रे? उसके आंखों में आंसू आ जाएंगे, वो सोचने लगे तभी साला ये इंटर में है, अंदर की सच्चाई उसको पता ही नहीं है। <laughs> उसको ऐसा भारी लगा सीनियर। ये क्लियर है ब्रो? चलो आओ जल्दी से। हम्म, डीटी के अमेंडमेंट्स कब से एप्लीकेबल है? These are applicable from first day of next financial year. तो इसको टाइमलाइन में समझते हैं जरा, इसको टाइमलाइन में समझते हैं। यस, इसको जरा टाइमलाइन में समझते हैं।
ओ या सुनो, ऐसा हुआ होगा ना, फर्स्ट फरवरी 2023 को क्या आया होगा? बोलना ब्रो, फर्स्ट फरवरी 2023 को क्या आया होगा? Budget. फर्स्ट अप्रैल 2023 यहां से आपका लॉ, न्यू लॉ क्या हो चुका है? स्टार्ट। थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 ये क्या हुआ आपका ईयर एंड। अब इस ईयर में आपने जितनी इनकम अर्न करी 24-25 में आप क्या पे करेंगे? Tax इस पे पे करेंगे। तो इस ईयर को क्या बोला जाएगा? Previous Year. और इस ईयर को क्या कहा जाएगा? We are yet to discuss previous year and assessment year, तो सिर्फ छोटा शॉर्टकट में ही लिख के रखना है इसको। तो एक बोलो नहीं समझा, ऐसे कैसे बोलो नहीं समझा? देख, 1 फरवरी को निर्मला दीदी आई होगी, Budget डिक्लेयर किया होगा। 1 अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च ये तेरा फाइनेंशियल ईयर है, जब तू इनकम कमाएगा। Income tax निकाल सकता है क्या? नहीं, तो यहां तू सिर्फ इनकम अर्न करेगा। टेक्निकली जो Budget 23 में आया, टेक्निकली जो Budget कहां आया? 23, वो 23 से लागू होना शुरू होता है, लेकिन एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन कब होगा उसका? 24-25, जब तू tax कैलकुलेट करता रहेगा। एंड हेंस, हेंस जिन लोगों का may 24 नवंबर 24, जून 24 ऑब्लिक दिसंबर 24 होगा, इनके लिए फाइनेंस एक्ट 2024 वाला काम का है या 2023 वाला? पक्की बात, क्योंकि 2024 में जो Budget लेके आएंगे इंटरिम एंड फाइनल Budget, वो तो कौन से साल के लिए होगा? 2025 के लिए होगा। तो आप सभी लोग याद रखेंगे, आपको फाइनेंस एक्ट 2023 काम का है, लिख के रखो। तो अगर आपका गलती से may 24 नहीं हो पाता तो आपको डीटी दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं है। हाँ, पर नवंबर 24 भी नहीं हो पाता तो आपके हिसाब से क्या होगा? डीटी वापस पढ़ना पड़ जाएगा। क्यों? फाइनेंस एक्ट। अब आपको याद हो तो कल मैंने एक लाइन बोली थी, अगर आप नवंबर 23 वाले बच्चे और may 24 में दे रहे हैं, you again have to prepare DT. समझ में आ रही बात? क्योंकि फाइनेंस एक्ट ही बदल गया। जिसने नवंबर 23 दिया होगा उसको Budget कौन सा लगा होगा? 22। तो तुम्हारा अटेम्प्ट may 24 है, ध्यान से सुनना, तुम्हारा अटेम्प्ट may 24 है और, अ, यू नो फरवरी में Budget आ गया। कोई बच्चा मेरे को ऐसा तो मैसेज नहीं करेगा ना, सर ये Budget हमको काम का है क्या? वो तुम्हारे काम का ही नहीं है, तुम्हारे को पिछले साल वाला Budget लेना है। समझ में आ रही है बात? चलो वापस से एक बार, हम्म, फोर्थ टाइम Budget। Budget कितने तारीख को आता है? कौन प्रेजेंट करता है? प्रिपेयर्ड कौन से एक्ट के हिसाब से होता है? F R B M. In the year of election कितने Budget? Interim Budget and, and, uh, हर साल क्या आएगा? Budget से क्या आते हैं? अमेंडमेंट्स। अमेंडमेंट्स कहां? सिर्फ डीटी में होंगे, आईडीटी में भी होंगे? आईडीटी के amendments are applicable from, DT के amendment is applicable from first day of next financial year. तो क्योंकि पूरा Income Tax कौन सी लैंग्वेज में लिखा है? आने वाले। करंट ईयर में तो सिर्फ इनकम निकालोगे, इस इनकम पे जो tax देंगे वो कब देंगे? अगले साल। इसीलिए पूरा Income Tax आने वाले साल की लैंग्वेज में लिखा है। हेंस एक्ट 61 रूल्स 62, क्योंकि एक्ट 1961 में जो Budget आया होगा उसका एक्चुअल इंप्लीमेंटेशन तो 62 में ही हुआ होगा। 61 62 में इनकम कमाई होगी, इस इनकम पे tax 62 63 में दोगे। एवरीबॉडी यस, जिस साल इनकम कमाते हो उसको क्या बोलते हैं? जिस साल tax पे करना उसको क्या बोलते हैं? क्लियर है? तो जो बच्चा may 24, नवंबर 24, june 24 या दिसंबर 24 दे रहा है, आपको फाइनेंस एक्ट 2023 एप्लीकेबल है। जो 24 में दो Budget आएंगे वो दोनों भी आपको एप्लीकेबल नहीं है। सॉर्टेड है ब्रो? तो अब हमने डिस्कस कर लिया, अब हमने डिस्कस, हाँ जी एक सवाल है जी।
हाँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इनकम कंप्यूटेशन में चेंज नहीं होता, इनकम कंप्यूटेशन में चेंज नहीं आता, वो सेम ही रहने वाला है। हाँ जी,
इंटरिम बजट अभी बीजेपी गवर्नमेंट ने दिया और वही फिर से आए, वो फिर से बजट प्रेजेंट करेंगे क्या पहले वाला?
हम्म, एक सवाल, अच्छा सवाल है। इंटरिम बजट बीजेपी ने दिया, सपोज वही वापस रिपीट हो गए, आप श्योर होके भी बोल सकते थे, और नया गवर्नमेंट वापस बीजेपी आया, तो क्या वो सेम बजट रखेंगे या नया बजट करेंगे, ये उन पे डिपेंड करता है। अब उनका 5 ईयर प्लान क्या है आगे का, तो वो सेम भी रह सकता है, वो हो सकता है बोले कि भैया नहीं सेम ही रखो, हमको मालूम है। जैसे 2019 में उनने जो इंटरिम लाया था वही फाइनल किया, उनको इतना कॉन्फिडेंस था अपोजिशंस पे, उनने बोला भाई हम चलने वाले हैं तो ये चलने दो, हमारे को कुछ चेंज नहीं करना। बट ये हो सकता है कि उनके 5 ईयर के आगे के प्लान क्या है उस बेसिस पे वो चेंज ला सकते हैं। पर जनरली ऐसा होता है, मतलब आज तक इतने सालों से हम लोग भी देखते आए हैं, इंटरिम बजट और फाइनल बजट उस साल में चेंजेस नहीं लेके आते, in order to avoid maximum confusion. उनको कुछ अमेंड करना भी है तो अगले साल ज्यादा amendment कर देते वो लोग, एक साल से कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं पड़ जाता उनको। यस और नो, टेक्निकली उनका प्ले एरिया सिर्फ 7-8 महीने का ही रहता, तो वो यहाँ कुछ नहीं करते, जो करना है फिर अगले साल कर डालते। यस, हाँ जी, ओहो, द Income Tax act 1961, कितनी चीजें पढ़ ली बेटा? 3। बताइए 1961 का लॉ आज पढ़ रहे हैं हम, आउटडेटेड तो नहीं हो गए? हर साल क्या आ रहा है इसमें? सॉर्टेड है ब्रो। तो टेक्निकली हर साल एक्ट लिखा 1961 है, हमारा कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जैसा नहीं है, हमारा हर साल अपडेट होता बोल करके। यस, ओके, चलो जी, अब मैं सभी लोगों को लेके आता हूं। यहां आपका बेसिक वाला जो पार्ट है ये खत्म हुआ। अब तक क्या पढ़ रहे थे? बेसिक। अब आप सेक्शन में जाओगे, अब आप कहां पे जाओगे? सेक्शन। ठीक है, पहला सेक्शन, सेक्शन 298। एक मिनट, पहला सेक्शन पहला होता है, डीटी में ऐसा नहीं होता। डीटी में पहला सेक्शन 298 होता है, मतलब सर एंड वाला। हाँ बताइए, सीबीडीटी और सीबीआईसी बनाया गया था, why they have made CBDT and CBIC? They are permanent body. If you are making a body, if you are making a body, don't you think you have to delegate the power that whenever you feel correct for implementation of law, you take your own calls? Yes or no? अगर किसी को भाई किसी को अधिकार दे रहे हो तो उसको पावर भी तो देना पड़ेगा। तो ऐसे केस में सेक्शन 298 इंसर्ट किया Income Tax में। कौन सा इंसर्ट किया बोलो जल्दी से? 298। और सेक्शन 298 इंसर्ट करके बोला If any difficulty arise in giving the effect to the provision of this act, central government may by general or special power do anything not inconsistent with the provision which appears to be necessary or expedient for removing the difficulty. 298 में सिर्फ पावर दिया, कहा अब हम पावर सीबीडीटी को देते हैं, आगे चल के इंप्लीमेंटेशन में किसी भी तरीके का तकलीफ आता है इसको डील कौन करते बैठेगा? सीबीडीटी। क्लियर है मालिक? सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये पावर अपने हाथ में दे दिया, जनरल ऑर्डर निकालो, स्पेशल ऑर्डर निकालो और ये क्लियर करते बैठो। अब आते हैं पहले सेक्शन पे, सेक्शन नंबर 1। अब जरा देखिए ये भी हुआ क्या हमारा भाई, Budget कितने प्रकार के होते हैं? दो, final and interim, every year and in the year of election. Clear है? Direct tax के amendment first day of next year, indirect tax के amendment मिडनाइट। 1 फरवरी को दीदी Budget लेके आएगी, 1 अप्रैल से ये इंप्लीमेंट होना शुरू हो जाएगा और tax is payable in the assessment year. ये ए वाई पी वाई लिखा हुआ दिख रहा है मालिक सबको। चलो अब आते हैं सेक्शन नंबर 1 पे। बताइए सेक्शन नंबर 1 किसी भी एक्ट का होता है short title, extent and commencement. क्या होता है बोलो जल्दी से? Short title, extent and commencement. अब आप इसको पूरा जानते हो। The act will be called as income tax act, it extend to whole of India. इस बारे में सबको जानकारी है। अच्छा, एक्ट तो 1961 से आ गया, इंप्लीमेंट कब से होगा? एक एक वर्ड समझ में आ रहा है? कितने सेक्शन है, कितने शेड्यूल है? सॉर्टेड है सर। ये हो गया आपका सेक्शन नंबर 1 जो हम ऑलमोस्ट खत्म कर चुके हैं। चलिए रजिस्टर में ये नहीं लिखना। इन्होंने कहा होल ऑफ इंडिया। ये इंडिया मतलब कल हमने डिस्कस किया था बेटा, India extend up to, clear है? तो जरा ये देखिए इंडिया का कोस्ट, इंडिया कहां तक एक्सटेंड कर रहा है बेटा? 200 नॉटिकल माइल्स। जरा समझ लीजिए, क्या पानी के अंदर का भी पार्ट कवर है, पानी पे का भी पार्ट कवर है, अबव द सी बेस भी कवर है? Yes. So anything within this 200 nautical miles is a part of India. Sir what if if the other countries also sharing the waterways, जैसे अभी श्रीलंका और इंडिया, इनका 12 किलोमीटर तो दोनों का कॉमन ही हो जाएगा। दोनों कंट्री म्यूचुअली डिसाइड करती है, इसके लिए एक अग्रीमेंट बनता है called as D T double A. Clear है मालिक? ओके सर, एक नॉटिकल माइल कितना होता है? ये जो एनएम है ये नैनोमीटर है क्या? नहीं, इसको बोलते हैं नॉटिकल माइल। इसको क्या बोलते हैं बेटा? Nautical mile. 1 nautical mile is equal to 1.843 kilometre.
One nautical mile is equal to 1.843 kilometre. और ये एक इमेजिनरी लाइन है, एक ऐसी लाइन है इमेजिनरी, समुद्र के अंदर कोई ढूंढते नहीं बैठेगा कि एग्जैक्टली वो लाइन किधर है, तार तो इधर दिख ही नहीं रहे, तारा सिंह कैसे जाएगा, नो, इमेजिनरी लाइन है। एक पिछले बैच की बच्ची ने बड़ा समझदार सवाल पूछा था, सर आपने ये सिर्फ लेफ्ट साइड में दिखाया है, राइट साइड में हुआ तो? मैंने कहा बेटा रिस्पेक्ट, ये सब जगह से है। हाँ? फिर मैंने उसको बोला सब जगह से है, तो उसका यूनिक क्वेश्चन, सर पर इंडिया के ऊपर साइड तो अफगानिस्तान, पाकिस्तान एंड चाइना है ना, तो फिर वहाँ कैसे होगा? मैं बोला वहाँ नहीं होगा। बट सर आपने तो बोला, मैंने बोला ये वाटरवेज है, जहाँ वाटर ही नहीं है वहाँ क्यों दिमाग लगा रहे हो? Is this clear? So India कहाँ तक? अच्छा मैं आपको एक बात बता दूँ, पॉइंट नंबर 1 पहले ही क्लियर कर दूँ, Income Tax में सेक्शन याद करना मैंडेटरी नहीं है, लाइक कंपनीज एक्ट, क्योंकि यहाँ पे इतने हैं वो हो ही नहीं सकते याद, तो यहाँ पे सेक्शन नंबर याद करने का नहीं, हो जाएँगे ये मेरी गारंटी। दूसरा, यहाँ केस लॉ याद नहीं रखने, हो जाएँगे ये मेरी गारंटी। तीसरा, यहाँ पे कोई स्पेसिफिक फॉर्मेट नहीं है सॉल्व करने का, पहले प्रोविजन फिर ये फिर वो फिर वो, हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, because every question is different, every question is different, तो यहाँ वो नहीं है। तो बिल्कुल ये सवाल सर डेफिनेशन लर्न करना जरूरी नहीं है, हो जाएगी ये मेरी गारंटी, ठीक है, आ जाओ करवा दूँगा। सो पॉइंट नंबर 1, खैर मस्ती कर रहा हूँ, जो जरूरी होगी एग्जाम ओरिएंटेड होगी सिर्फ वो बता दूँगा, अननेसेसरी कभी भी किधर भी नहीं बना। डीटी बहुत ज्यादा बड़ा है, यस, मतलब बहुत ज्यादा बड़ा, तो जितना काम का है एग्जाम ओरिएंटेड है, सिर्फ पढ़ेंगे सब, लिखेंगे उतना जो काम का है। सो इंडिया कहाँ तक एक्सटेंड हो रहा है बोलो जल्दी से, ठीक है। इंडिया का definition is much more relevant in IDT rather than in DT, हमारे को कोई काम नहीं इसका, यस, पर हाँ लिखा है तो पढ़ने का है। India means territory of India as per article number 1 to the Indian constitution, its territorial water, sea bed, subsoil, underlying water. समझ में आ रहा है क्या? सी बेड पानी पे, सब सॉइल पानी के अंदर, continental shelf exclusive economic zone and other maritime zone and the air space above the territorial water.
बात वही हो गई, पानी के अंदर, पानी पे, पानी के ऊपर। 200 नॉटिकल माइल में आपने कहीं पे भी इनकम जनरेट कर ली, that will be subject to income tax in India. 200 nautical miles के बाहर है, दोनों कंट्री का म्यूचुअल डिसीजन हो सकता है, जैसे इंडिया और पाकिस्तान कुछ वाटरवेज दोनों शेयर करते हैं, यस, कुछ वाटरवेज दोनों शेयर करते हैं, तो दोनों के बीच में टैक्सेस के पर्पज से म्यूचुअल अग्रीमेंट बनता है। ऐसा हो सकता है कि वो इनकम सिर्फ इंडिया रख ले, ऐसा हो सकता है वो इनकम पाकिस्तान रख ले, ऐसा भी हो सकता है कि दोनों कुछ पार्ट, कुछ एक्टिविटी की इनकम पाकिस्तान रखेगा, कुछ एक्टिविटी की इनकम इंडिया रखेगा, ऐसा भी हो सकता है दोनों एग्जाम्प्ट करने। तो पॉसिबल है, ये पॉसिबल है, ये दोनों कंट्री के म्यूचुअल कंसेंट पे होता है काम। अच्छा जी, और मैं आपको एक बात बता दूं, आप किसी भी कंट्री के कुछ भी वॉर हो जाए, ये जो taxation ट्रीटी है वो उससे अलग होती है, ये taxation ट्रीटी उससे अलग होती है, राइट। चलिए, सेक्शन 1 was short title, extent and commencement, exam point of view not relevant. 225A India, India extend up to बोलो बेटा 200 नॉटिकल माइल, इससे ऊपर अपने काम का नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सेक्शन नंबर 4, सर एक बात बताओ, जब भी हम कोई एक्ट पढ़ते हैं, 1 होता है, 2 होता है, 3 होता है, 4 होता है, आप 298 फिर 1 फिर 224, सब सीक्वेंस है। नंबर से Income Tax में कुछ गेम नहीं होते, यहाँ पे सीक्वेंस चलता है पूरा का पूरा। तो जिस सीक्वेंस में हम चल रहे हैं उस सीक्वेंस में कर लीजिए। सेक्शन 4 एज इट इज जितने वर्ड्स के साथ एक लाइन में लिखा है उतने ही वर्ड्स के साथ रजिस्टर में लिखो। एज।
Income tax, जिस सीक्वेंस में जितने स्लो जाऊं प्लीज वैसे जाइए। Income tax is payable, नहीं सबने नहीं बोला। Income tax is payable for any assessment year at the rate specified in Annual Finance Act in respect of total income of any person in previous year. बराबर, एक और बार बोलेंगे, चलो साथ में, ठीक है, 1 2 3 start. Income tax is payable for any assessment year at the rate specified in Annual Finance Act in respect of total income of any person in previous year. हाँ, कुछ तो वाइब्रेंट लग रहा है, है ना, सब लोग इतना सब बोल रहे। एक बार और चलो फिर से तुम्हारे एक्स के लिए स्टार्ट। हम्म, एक्स है कि नहीं है? एक्स है कि नहीं है? नहीं है तो चलो उसकी यादों में हम बोलो 1 2 3 start. Income tax is payable for any assessment year at the rate specified in Annual Finance Act in respect of total income of any person in previous year. ठीक है, तो आपको नहीं लगता इस वर्ड को तो हम ऑलरेडी तोड़ ताड़ करके आ गए? ठीक है, अब देखो कितने वर्ड बाकी है। हमें इनकम वर्ड समझता है क्या? नहीं। Assessment Year समझ रहा है क्या? नहीं। एनुअल फाइनेंस एक्ट के रेट समझ रहे हैं क्या? नहीं। Total Income क्या होती है समझता है क्या? Person में कौन कौन आता है समझता है क्या? Previous Year क्या होता है ये समझता है क्या? इन सबको तोड़ना पड़ेगा। आपको तो पता है मैं एवरेज बच्चा हूं, अब मेरे को इन सबको तोड़ना पड़ेगा। ये हर एक वर्ड है जो अगले 2 दिन तक चलते रहेंगे। अरे इतने सारे वर्ड है, आपको तो पता है पहली बार मैं एक्ट पढ़ रहा हूं, आपको तो मालूम है ना, आप पढ़ के आए हो, मैं थोड़ी ना पढ़ के आया हूं। अब tax वर्ड सिर्फ एक जाना पहचाना वर्ड इसमें एक ही है, tax, जिसको भी हमने 3 पार्ट में लिखा, what is tax, direct tax, indirect tax, tax include tax, surcharge, cess. फिर हम लोगों ने तीसरी चीज लिखी कि भैया tax के टाइप कितने हैं, यस और नो, उसमें भी 3 पार्ट थे। चलो अब डिस्कस करते हैं इनकम, जिसका आपको था इंतजार। इनकम, हम्म, ठीक है, पेन वेन नीचे रख दो, अभी 15 मिनट पेन का कोई काम नहीं है।
और प्लीज सभी लोग, स्पेशली मेरा वो वाला बच्चा, ये वाला बच्चा सहारा डेजर्ट वाला, और इधर वो पिलर के पीछे वाला, आप लोग भी सपोर्ट करेंगे, ठीक है, जवाब देंगे। हाँ, इनकम, मैं आपको सबसे पहले एग्जांपल्स दूँगा और आपको सिर्फ मुझे ये बताना है इनकम है या नहीं है। Please right now don't go into the matter ये tax लगेगा कि नहीं, आपके हिसाब से सिर्फ ये समझना है ये इनकम है या नहीं है। तो मैं प्रेस्टीज पॉइंट पे समोसा बेचता हूँ, is it an income और नॉट? मैं प्रेस्टीज पॉइंट पे क्लासेस लेता हूँ, हम्म, चिकन बेचता हूँ, इनकम, हम्म, एक्टिंग करता हूँ, स्टैंड अप कॉमेडी। मैंने कुछ बोला ही नहीं, मैंने कुछ बोला? क्रिकेट खेलता हूँ, एडवर्टीजमेंट करता हूँ, इन्वेस्टमेंट किया कंपनी में, डिविडेंड आया, हम्म, रास्ते से जा रहा था, भेलपुरी खा रहा था, 2000 नहीं बंद हो गया, 500 का नोट मिला। Is it an income? Online वालों, इज इट एन इनकम? हम्म, सोचो, मैंने डिस्कशन करने नहीं बोला, सोच के रखो अपना डिस्कशन। मैं हूँ सुल्तान मिर्जा, मर्डर किया पैसे आए। मैं हूँ डॉन, मर्डर किया पैसे आए। पाउडर बेचा इनकम आई, पाउडर बेचा इनकम आई, पाउडर बेचो या पाउडर बेचो, income I. Is it an income? Cricket का सट्टा लगाता हूँ, जन्नत का इमरान हाशमी, जन्नत का इमरान हाशमी है मैं। Is it an income? मैं मंदिर में गया, तिरुपति बालाजी, भगवान के लिए इनकम है क्या? हमें नहीं पता, इसीलिए तो हमें पर्सन मतलब क्या है ये समझना है ना। इस भगवान है पर्सन? तुम नो क्या पढ़ा क्या तुमने? नो। तीन तरह के बच्चे होते हैं, एक होते जो पढ़ते हैं, एक होते जो मस्ती करते, तुम तीसरे हो आविष्कार करते हो। अरे पढ़ा है इन्हें, उसको कैसे समझ में आया तुम्हारे को भगवान इनकम पर्सन है या नहीं है? कैसे डिसाइड किया तुमने भगवान पर्सन है या नहीं है?
करेंगे डिस्कस, रुको तो, मैंने अभी तुमको सिर्फ सोचने बोला, आगे दिमाग लगाने नहीं बोला। यस, तो बताइए, मैं टायर पंचर सुधारता हूँ, इज इट माई इनकम? तो एक दिन मेरी बुआ मेरे घर पे आई और उन्होंने मेरे को 500 रुपए लिफाफे में दिए। Is it an income? सोचते जाइए, हमें डिस्कशन करना है, ठीक है, सोचते जाइए। एक दिन पैसों की बहुत जरूरत पड़ी, मैंने मेरी किडनी बेच मारी। Is it an income? Is it an income? सोचते जाइए, ठीक है।
ट्रांसफर इनकम इंक्लूड करनी है कि नहीं?
मैंने कहा, फिर माय लॉर्ड ये कोर्ट का ध्यान भटकाना चाह रहा है। मैंने क्या कहा, मैं सिर्फ बोलते जा रहा हूं, तुम अपने मन में एक डिसीजन ले लो, फिर हम लड़ेंगे झगड़ेंगे कुछ तो करेंगे। यस, इनकम है या नहीं है तुम डिसाइड कर लो। तो बचपन में ना क्या हुआ था, मेरा रूट कनाल हुआ था, तो उस टाइम पे सोने का दांत पप्पा ने डलवा दिया, पैसों की जरूरत पड़ी, मैंने बेच मारा, दांत बेचा सोने का, पैसे आए। इज इट एन इनकम? हम्म, सोचते जाओ। फिर मैं मराठी मूवी प्रोड्यूस कर रहा था, आर्ची, बराबर। महाराष्ट्र गवर्नमेंट से सब्सिडी आई 40% की, प्रोडक्शन कॉस्ट के 40% महाराष्ट्र गवर्नमेंट से आए। Is it an income? Dream 11 में टीम बनाई, 1 करोड़ रुपए जीता। Is it an income? Local भैया के पास जाके सट्टा लगाया, इज इट एन इनकम? सोचते जाओ, सोचते जाओ, सोचते जाओ, कोई तकलीफ नहीं है, सीधा सिर्फ सोचते जाओ कि क्या ये इनकम है या ये इनकम नहीं है, ठीक है। अलग-अलग एग्जाम्पल चल रहे हैं हमारे। मैं कि मैं ना यू नो इन्फोसिस में जॉब कर रहा हूँ, सैलरी मिल रही है, इन्फोसिस में जॉब कर रहा हूँ, सैलरी मिल रही है। प्रेस्टीज पॉइंट के पास बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए, तो मैं पीजी में बच्चों को रखता हूँ और मंथली रेंट लेता हूँ। हाँ, वो एग्जाम नहीं मानोगे तुम, वो भी इनकम है। हाँ, अ, मैंने शेयर्स बेचे लॉस में। अब सवाल ये है, do income also include negative income? Concept समझा गया? सवाल ये है, do income also include negative income? ठीक है, तो चलिए एक एक करते हैं, ठीक है। सबसे पहले पाउडर बेचा, ड्रग्स बेचा, मर्डर किया, हवाला किया, पैसे आए। Is it an income? Those who say, those who say yes, raise your hand. बढ़िया, ये इनकम है। दोज हु से ये इनकम नहीं है, प्लीज रेज योर हैंड।
और जिनने हाथ नहीं उठाया उनके कहाँ बिजी है? अरे मतलब हो सकता है लिख रहे हो, पॉसिबल है ना कुछ लिख रहे हो, गंदी सोच, पॉसिबल है ना कुछ लिख रहे हो। हाँ, तो कुछ जो कह रहे हैं इनकम है, प्लीज एक बार और, हाँ कुछ जो कह रहे हैं इनकम है, ठीक है, ये इनकम है, ठीक है, उठ जा, खड़े हो जा, ठीक है। ये हमारे पास एक भाई है जो कह रहा है इनकम है, इलीगल एक्टिविटी से आने वाली इनकम इनकम है। कौन कह रहा है नहीं है? कौन कह रहा है नहीं है? खड़े हो जाओ भाई, ठीक है। आपका भरपूर एंटरटेनमेंट की जिम्मेदारी मेरी, दोनों पक्ष आपको आवाज नहीं आए मैं सुनाएगा, ठीक है। आपको सीधा इसकी आँख में देख के बात करनी है, आप अपने क्लाइंट को डिफेंड कर रहे हो, आप अपने क्लाइंट को डिफेंड कर रहे हो, ठीक है। आप कह रहे हो ये इनकम है, मतलब आप Income Tax डिपार्टमेंट से हो। वो कह रहा है ये इनकम ही नहीं है, मतलब वो Income Tax डिपार्टमेंट से नहीं है। चलिए शुरुआत करते हैं, चलिए शुरुआत करते हैं। हम्म,
इनकम का डेफिनेशन है कि एनीथिंग that has कोई इकोनॉमिक
हेलो, इनकम का डेफिनेशन है, मैंने कब पढ़ाया? ओ ए, नहीं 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 नहीं, हाँ नहीं, मैंने एक भी डेफिनेशन पढ़ाई? अरे सब्जेक्ट ही चालू नहीं किया आपने, डेफिनेशन किधर से पढ़ी?
मतलब वही होता है।
हाँ इनकम मतलब अज्यूम बोलो ना, ऐसा मत बोलो, लोगों को शक हो जाएगा ये कब पढ़ाया मास्टर ने। नहीं नहीं, point to be noted my lord. हाँ इसको जरा लिखो मत, बट आप समझ लो। हाँ ओ माय लॉर्ड, जागो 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 ग्राहक जागो। हाँ हम्म, अरे भाई इनकम इनकम होती है, क्या लीगल क्या इलीगल, ऐसे ही कहना है ना तुम्हारा। इनकम इनकम होती है, कमाया,
इनकम है तो उस पर tax भी देना पड़ेगा।
हाँ इनकम है तो tax भी देना पड़ेगा। हाँ ले लो, हम तो देने बैठे हैं, हमको कोई तकलीफ नहीं। अरे 100 कमाया 30 देना है ना, दे देंगे, चलो हमको क्या प्रॉब्लम है, इलीगल भी चलेगा।
एओ इलीगल एक्ट के लिए पैसा ही जब्त कर लेगा।
एओ इलीगल एक्ट के लिए पैसा ही जब्त कर लेगा। एक मिनट, बताएगा कौन? पर एक सवाल है, बताया नहीं तो tax कैसे देने के लिए अग्री करोगे? ये तो कोर्ट का ध्यान भटकाना चाह रहा है। अरे जब दिखाओगे नहीं तो पता कैसे चलेगा है? आई, आई डाउट माय लॉर्ड। हो गया खत्म। हाँ अभी भी किसको लग रहा है इनकम है? कोई अच्छा कि केस दे उसके हाथ में। हाँ खड़े हो खड़े हो, क्लाइंट को डिफेंड करना, फेंक के मार। हाँ ओ हेलो, पैसा पैसा होता है, गांधी जी की तस्वीर हर एक पे होती है, लीगल इलीगल इनकम है। एक मिनट, हम क्यों एक्सेप्ट, ये लीगल है नहीं है, हम क्यों एक्सेप्ट कर, ये इलीगल एक्टिविटी है। एक मिनट, इलीगल, हट भाई, पैसा पैसा होता है भाई, बात समझ, पाउडर बेच के आए या पाउडर बेच के आए, इनकम तो इनकम है, हम तो tax करेंगे। आप बुक्स में शो कैसे करेंगे, बस इतना एक्सप्लेन कर लीजिए। मैं को बुक्स ही नहीं बनानी, मेरे को बुक्स ही नहीं बनानी। अरे बुक्स नहीं है तो वो ब्लैक मनी हो गया ना साहब। हाँ तो आप बोल रहे हो ब्लैक भी है, बुक्स नहीं भी बनाई तो भी tax करूं, है? मैं tax भी नहीं दूँगा। I like you as a friend. कैसा पॉसिबल है? तो भाई ये जितने हुए दिख रहे हैं कि इलीगल इनकम इनकम नहीं है, बराबर ना, मतलब आप उस पर tax नहीं देंगे। वो इनकम ही नहीं मान रहे, वो कहना है ये इनकम ही नहीं है, हम इस पर tax नहीं देंगे। तो हम कंक्लूड कर रहे हैं क्या दैट इस पर tax नहीं देना, इलीगल इनकम पे tax नहीं देना, ऐसा तो जवाब दो। मराठी में एक कहावत है, बाप दाखव नहीं तो श्राद्ध कर। अभी है तो प्रूव करके दो। मैंने तुमको ये ब-, मेरा जवाब अभी तक आया नहीं है, मैं सिर्फ तुमको लड़ा रहा, पर मैं चाहता हूँ तुम अंदर से गलत निकालो तो सही अंदर जाए। जी बच्चे एक मिनट, एक लड़की भी हाथ नहीं उठा रही, हमारी छोरियाँ छोरों से कम है क्या? एक हाथ तो कोई। हाँ जी,
वो नॉन टैक्सेबल हो जाएगा ना इलीगल
हम्म हम्म हम्म, जी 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 बच्चे,
वो नॉन टैक्सेबल हो जाएगा ना इलीगल है तो मतलब।
इलीगल है तो नॉट टैक्सेबल हो जाएगा।
मतलब वो tax नहीं पे कर पाएगा ना अगर इलीगल है।
इलीगल है, हाँ वो भी वही कर रहे हैं, वो भी वही सपोर्ट कर रहे हैं कि ये इलीगल है, हमको tax ही नहीं देना उस पर। आप एक ही बात है, एक ही टीम में आप।
सर अगर tax ले लेते हैं तो it will be like we are promoting the illegal activity.
If we कल, वो भी वही कह, ये कह रहा है, सुनो, ये कह रहा है ये इलीगल है और हमें इस पे tax नहीं देना। यस भाई, चुप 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 चुप, हाँ सर इलीगल के लिए किया गया खर्चा हम एक्सपेंसेस ही नहीं मान, तो वही तो बात हुई ना, वही ये बोल रहा है ना। Understand, he has a very simple point, illegal activity से आने वाली चीज इनकम नहीं है तो हम tax नहीं देंगे। हमें वो व्यक्ति चाहिए जो कहे कि ये इनकम है और इस पे tax देना ही पड़ेगा। जी
मैंने काम कर रहा उसका मेरे को पैसा मिला, उससे क्या लेना देना है?
एक मिनट सर, मेहनत तो दोनों काम में लगती है। मां कहती है कोई धंधा छोटा नहीं होता, धंधे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता। मेहनत तो किसी भी काम में उतनी लगती है ना। ऐसा है क्या आप बोलोगे ये मेहनत नहीं है? मेहनत तो लगती है, काम कैसा भी हो मेहनत तो लगेगी ना ब्रो। तो ये इनकम है। और एक मिनट, लीगल है इलीगल है, ये क्रिमिनल प्रोसीजर कोड देखते बैठे हम Income Tax में क्यों दिमाग लगाए? Point to be noted my lord, अगर ये क्रिमिनल एक्टिविटी है, there is a separate law, criminal procedure code CPC, उसके लिए सेपरेट पेनल्टी है आईपीसी। मैं क्या को दिमाग लगाऊँ, इनकम इनकम होती है। अच्छा एक मिनट, आप बोल रहे हैं व्हाइट और ब्लैक, नोट का कलर तो चेंज नहीं होता, बात समझिए। तो हम कह रहे हैं कि इस पर tax देना पड़ेगा।
Sir, while filing a return, आपने बोला नहीं फिर भी एक बार करके the AO will check the books of accounts and how the money has been.
हाँ Okay, आप बुक्स ऑफ अकाउंट चेक करोगे, हम बनाते हैं। बोलो, आपका जब से यही इशू है ना, बुक्स होंगे नहीं, अकाउंटिंग कैसे नहीं होंगी, अकाउंटिंग काय को नहीं होंगी, ड्रग्स सोल्ड। वैसे भी मान लीजिए आपका मेडिकल का स्टोर है, व्हाइट कलर का ग्लूकोज का पाउडर बेचो या हम व्हाइट कलर का पाउडर बेच रहे, बात तो एक ही है ना,
Sir, वो पाउडर जिससे खरीदा था उसका रिसीट।
उसका रिजल्ट मिल जाएगा डिटेल्स। आपको अकाउंट्स बनाने का प्रॉब्लम है ना, हम बनाएँगे। आगे बोलो, बुक्स चाहिए हम देते, अकाउंट्स। अच्छा एक मिनट, मैं और डीप में जाता। फाउंडेशन में अकाउंट्स पढ़ते वक्त तुमको कभी किसी ने बताया कि सिर्फ अकाउंटिंग जो होगी वो लीगल बिजनेस की होगी? हेलो, अकाउंट्स में तुमको किसी ने समझाया अकाउंटिंग सिर्फ लीगल की होगी? अकाउंट्स तो तीन rule, account is a very funny language, वो तो तीन रूल देके खत्म हो गया है ना, तो फिर तो भैया सब कुछ। अच्छा, और मैं अगर ड्रग्स बेच रहा हूं तो अकाउंटिंग का रूल कहां बदल रहा है? Debit what comes in, credit what goes out. बैठ जाओ। हाँ
सर, उसको अगर इनकम कंसीडर किया तो गवर्नमेंट पे tax.
हाँ, पॉइंट टू बी नोटेड, लिखना।
अगर उसको इनकम माना तो उल्टा गवर्नमेंट का tax बढ़ रहा, तो गवर्नमेंट छोड़ना क्यों चाहेगी? फॉर एग्जाम्पल, सिगरेट सेहत के लिए बहुत मस्त है, शानदार फ्लेवर में आती है, सामने से जलती रहती है, अंदर ठंडक पहुंचाती है, बराबर ना? तो बेचना इलीगल है क्या? नहीं, सरकार को इनकम मिल रही है, काम खत्म। उल्टा इलीगल को अगर इनकम मान ले तो सरकार को तो tax ज्यादा मिलेगा। तो सवाल वो ही है, लीगल इनकम, इनकम सिर्फ लीगल होनी चाहिए, इलीगल भी इनकम ही है, इलीगल भी इनकम ही है। एंड आंसर इज, चलिए दूसरे पॉइंट पे आते हैं। नहीं नहीं, नहीं, ऐसे थोड़ी ना होता है, ठीक है। हाँ,
But sir, if, uh, government allows illegal income, the, uh, country will go in complete chaos.
हम्म, हम Income Tax में tax ले रहे हैं, लीगलिटी इलीगलिटी सीआरपीसी देखते बैठेगा ना।
But sir, at the end of the day, अगर लोगों को पता चला
Whatever is the end of the day, we are thinking about night. रात अच्छी गुजरनी चाहिए, मुझे दिन का टेंशन नहीं है। सो इस सवाल को यही दूसरा, दूसरा, अरे रुको रुको, ऐसे बहुत सी चीजें आएँगी। हाँ, तो वो मेरी बुआ आई थी, मेरे को 500 का लिफाफा पकड़ाई थी, इसको मैं गिफ्ट कह सकता हूँ? हाँ, तो इस गिफ्ट इनकम। सो मान लो, मान लो बाबू की सोना ने जादू की टोना को टेडी बेयर दिया, यस, तो बाबू सोना ने अपने बाबू सोना को टेडी बेयर दिया, सपोज मेरे साइज का दिया, तो ये गिफ्ट tax होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? हाँ जी, इस गिफ्ट इनकम जी, अगर सर्टेन लिमिट के ऊपर जाए तो ये इनकम है। देखिए मैं टैक्सेबिलिटी नहीं पूछ रहा हूं, मैं अगेन आप सबको बता रहा हूं, आपका ध्यान बार बार इस पॉइंट पे जा रहा है, बच्चे बच्चे आपका ध्यान बार बार इस पॉइंट पे जा रहा है, ये tax होना है या नहीं। मेरा सवाल बड़ा क्लियर है, ये इनकम है या नहीं। हम बाद में डिसाइड करेंगे इस पर tax लगाना है या नहीं। पहले ये सोच के देखो Income Tax इसे इनकम के डेफिनेशन में ला सकता है क्या। हाँ बताइए।
सर किसकी बाबू सोना को दे रहा था, सोना की इनकम की बात कर रहे हैं बाबू की?
मिलता जिसको है मजा उसी को आता, तो tax भी वही देगा, देने वाले के लिए तो खर्चा है ना। मान ले तूने तेरी पांच छह गर्लफ्रेंड को टेडी बेयर दिया, तो तेरे लिए तो एक्सपेंस है, एक्सपेंसेस पे हम काहे को tax लेंगे, जिसको मिल रहा है इनकम उसकी है ना बेटा। हाँ, तो इस गिफ्ट एंड इनकम बोल भाई। हाँ हाँ, गिफ्ट में सर कंसिडरेशन नहीं लगता, तो ये इनकम नहीं हुई क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। Without consideration there can not be contract, बराबर ना। But love and accept, love and, uh, उसके एक्सेप्शन में था ना भाई, याद है तेरे भाई को।
याद है मेरे को? आ, हट जाओ। तो भाई का केस फेल हो गया। अब बताइए इनकम है या नहीं है? जी भाई,
हाँ सर, बाबू सोना पे नहीं लगेगा।
दो अलग अलग चीजें हैं। हाँ मैं क्या बोल रहा हूं, tax होगा कि नहीं, गलत दिमाग। पैसा मिला gift, is it an income और नॉट? बराबर, बेस्ट। तीसरा एग्जाम्पल, मैंने जवाब किसी का नहीं दिया क्योंकि जवाब आज का मैटर है ही नहीं। इंतजार करिए, इसे शायरी से समझाना चाहूंगा। एक ही दिन में समझ लोगे क्या मुझे? मैंने खुद को बनाने में सदियां बिताई है। Income tax 1961 से चले आ रहा है, एक दिन में थोड़ी ना समझ पाओगे। हौले हौले धीरे धीरे आराम से, हमें किसी दूसरे शहर भागना नहीं है, हम यहीं के हैं। चलो स्टार्ट। तीसरा था, तीसरा था, सुनो तो, तीसरा एग्जाम्पल था कि मैंने मेरा किडनी बेचा, पैसे आए, इनकम है, इनकम है, इनकम है, income, income bro, hello Gujarat, income, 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 income. तो किडनी बेचना आपने लीगल मान के इनकम मान ली, गजब की पार्शियलिटी है भाई। किडनी बेचने पे तुम्हारा लीगल इलीगल कुछ ध्यान नहीं आया तुमको, किडनी बेचा पैसा आया इनकम। चलिए ठीक है, एक्सेप्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। वो, अ, शेयर्स बेचे लॉस में, पर वो तो निगेटिव है। Is negative also an income? Is negative also an income? ठीक है, सोचते हैं, बहुत बढ़िया। फिर अब वो, वो सुनो ना, मेरे को एक और सवाल आया है। मैंने किसी के यहाँ जॉब किया, सैलरी कमाई, is it an income? Yes. PG, is it an income? Yes. वो मैंने इन्वेस्टमेंट किया, डिविडेंड आया, एफडी में इन्वेस्ट किया, इंटरेस्ट आया, इज इट एन इनकम? हाँ, यानी मोटे मोटे तौर पे। अच्छा वो, अ, सब्सिडी मिली गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट से सब्सिडी मिली, is it an income? Yes और नो? And answer is यही हमको कल समझना है। नहीं सर आज बता दो ना सर, कैसा है, मैं आज बता दूं, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन रुको तो, इसको पता है जो तुम अभी समझना चाह रहे हो उसको क्या बोलते हैं? क्यूरियोसिटी। इसको क्या बोलते हैं मालूम है? क्यूरियोसिटी। अरे कहाँ जा रहे हो, रुको जरा, मैंने लेक्चर खत्म नहीं किया। जब लेक्चर खत्म होगा जब मैं कहूंगा बाय बोलो बच्चों। और मेरे को तो आज लेक्चर 10 मिनट लेट मिला है। ऐसा नहीं यार, तुम्हारे लॉ वाले टीचर ने 10 मिनट लेट छोड़ा कि नहीं छोड़ा, तो मेरा हक बनता कि नहीं? अच्छा सुनो, और, और, और सुन, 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 5 मिनट, 5 मिनट सुन, और इनकम है मेरे पास। हम्म, हम्म, सर वो, अ, दान पेटी में मैंने पैसे डाले थे, is it an income? Yes और नो? आइए अब मैं एक एक करके आपको क्लियर करता हूं। आज का पहला केस इलीगल एक्टिविटी से रिलेटेड, क्योंकि मोस्टली इशू वही है। एक जजमेंट है, इस जजमेंट का नाम है T A Qureshi supreme court judgment. T A Qureshi supreme court judgment. अब इस जजमेंट में हुआ क्या था समझिए, लैंडमार्क जजमेंट है जिसने यह डिसाइड किया कि क्या इलीगल एक्टिविटी से आने वाला इनकम Income Tax में tax हो सकता है या नहीं हो सकता। यस, तो अंडरस्टैंड हुआ क्या था, टी ए कुरैशी सब क्या करते थे, स्मगलिंग करते थे, और स्मगलिंग करके क्या करते थे, वो गुड्स सेल करते थे। एक दिन कस्टम डिपार्टमेंट वालों ने इनके गुड्स कॉन्फिसिकेट कर लिए, ठीक है, और वापस दिए ही नहीं। अब जितने गुड्स कस्टम डिपार्टमेंट वालों ने कॉन्फिसिकेट किए, इन्होंने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते वक्त एक्सपेंसेस बुक कर दिया, debit all expenses and losses, loss by confiscation. तो कस्टम डिपार्टमेंट ने जो कॉन्फिसिकेट किया था उसको उनने लॉस क्लेम कर दिया। मैटर एओ के पास गया, एओ बुक्स ऑफ अकाउंट्स चेक करने लगा। जब एओ बुक्स ऑफ अकाउंट्स चेक कर रहा, वो कहते हैं लॉस फ्रॉम कॉन्फिसिकेशन। बुलाया कुरैशी साहब को, कहा मियाँ क्या है ये? उन्होंने कहा सर देखिए ये जो गुड्स है ये कस्टम डिपार्टमेंट वालों ने कॉन्फिसिकेट कर लिए है, तो मेरे लिए तो ये लॉस हुआ क्योंकि मेरे को ये गुड्स मिलने नहीं वाले। एओ इसको अलाउ नहीं कर सकता मैं, इलीगल एक्टिविटी है। मैंने अगर इसको अलाउ कर दिया, मैंने अगर इसको अलाउ कर दिया तो हर व्यक्ति इलीगल एक्टिविटी करना चल जाएगा। I can not allow it, I can not permit you to get this done. T A Qureshi, वाह साहब, from past 10 years you are taxing my income, the income is out of that activity only. तो ये क्या बात हुई, आपको अलाउ करना चाहिए, मेरी इनकम वहीं से आ रही है। नहीं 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 नहीं, ये हमको पहले पता नहीं था, अब पता चला है। Income is taxable, expenses can not be allowed. गलत। ये क्या बात हुई? I like you as a friend. अगर आपको मेरे Income Tax करनी है तो फिर मेरे खर्चे भी कंसिडर करना पड़ेगा, ऐसे नहीं चलेगा। ये तुम्हारा ऑर्डर, अगर मेरी Income Tax करनी है तो मेरे खर्चे भी अलाउ करने पड़ेंगे, ऐसा नहीं हो सकता। तुम्हें मेरी सक्सेस में रहना है, मेरे स्ट्रगल में भी साथ रहना होगा। देखिए ऐसे नहीं हो सकता, ये इलीगल एक्टिविटी है, देश के अंदर में आप स्मगलिंग करके आ रहे हैं, माय लॉर्ड ये इलीगल एक्टिविटी है, ये मैं अलाउ नहीं कर सकता। अगर इसको अलाउ कर दिया तो देश में इलीगल एक्टिविटी चालू हो जाएगी। सर एक मिनट, फिर इनकम भी tax मत करो ना, जितना tax पिछले दस साल से भरा है रिफंड करो। लो चलो लो, ये चेक नंबर, ये लो क्यूआर कोड। भाई बात सिंपल है या नहीं है? तुमको अगर मेरी Income Tax करनी है तो फिर ये मत पूछो कहां से आई है, मजे करो। पर अगर मेरे एक्सपेंसेस तुम क्लेम नहीं कर सकते, एक तरफ तुम एक्सपेंसेस क्लेम नहीं करोगे, दूसरी तरफ मेरी इनकम भी tax करोगे, ऐसा नहीं चलेगा। मैटर कोर्ट में गया, landmark judgment by Supreme Court, T A Qureshi judgment, illegal income is chargeable to tax. Income tax has nothing to do with legal or illegal. There is a separate law, civil criminal procedure code, civil procedure code. The police will take action accordingly. It is not the responsibility of income tax department to check it's legal or illegal. Income tax department is only, is only logically related to only one aspect. Is it an income? Yes, it is chargeable to tax. Income tax has nothing to do with legal or illegal. अब आप पाउडर बेच के कमाओ या पाउडर बेच के कमाओ, इनकम Income Tax में ही आएगी। सुप्रीम कोर्ट का लैंडमार्क जजमेंट। और अब मेरे बच्चे से पूछना चाहूंगा, बता इंटरप्रेटर ने अगर कोई डिसीजन दे दिया, do it becomes law? Interpreter ने अगर कोई इंटरप्रिटेशन दे दिया, do it became law? Yes और नो? खत्म। तब से आपको पता है Income Tax डिपार्टमेंट को इसे इनकम भी कंसिडर करना पड़ा और इसका डिडक्शन भी देना पड़ा, लॉस का डिडक्शन भी देना पड़ा। Income Tax डिपार्टमेंट हारा था और इतिहास गवाह है, जब तब Income Tax डिपार्टमेंट आया है अगले साल amendment हुआ है। बड़े गजब के लोग हैं, वॉर हार जाते हैं तो बाद में है ना क्या करते हैं, amendment कर देते लॉ में। नेक्स्ट ईयर का amendment सुनो, आप सब परेशान हो जाओगे। नेक्स्ट ईयर से illegal income is also chargeable to tax, but expenses related to illegal income is not allowed as deduction. मतलब बेटा गेम किसी का भी हो, जीतेगा Income Tax डिपार्टमेंट ही। <laughs> समझ में आ रही है बात? You are thinking about the game, he has the whole system.
इसका अपना पूरा सिस्टम है। सिस्टम का spelling S Y S T U M M. समझ में आ रही है बात? तो बताइए अब आज का इशू हमने आज डिस्कस कर लिया। Is illegal income also chargeable to tax? Yes, illegal income. Judgment का नाम है T A Qureshi judgment, supreme court judgment है, it becomes law. Yes और नो? दूसरा, is gift an income? The answer is yes. Yes, वो टैक्सेबल है या नहीं आगे डिस्कस करेंगे। It's an income, yes it's an income. तीसरा केस, मैं रास्ते से जा रहा था, भेलपूरी खा रहा था, 500 का नोट मिला, is it an income? Well it's an income. You will show it or not, it's a different matter. If you show it, what happens? If you don't show it, what happens? We have to discuss. But is it an income? Income. Yes. So कोई भी चीज इनकम है या नहीं है, कोई भी चीज इनकम है या नहीं है, ये इसके टाइप ऑफ रिसीट पे डिपेंड करती है। किस पे डिपेंड करती है बोलो जल्दी से? टाइप ऑफ रिसीट पे डिपेंड करती है। तो आइए जरा लिखते हैं, 2 मिनट बेटे। अच्छा मेरे को मेरे रेगुलर टाइम तो तक को तो लेने दो। मेरा टाइम क्या है? 1:30। तुम्हारी घड़ी देख लो, अब भी मेरे पास 2 मिनट बाकी है, बराबर है कि नहीं? मैं मेरा टाइम तो लूंगा ना यार, ऐसा मत करो ना। तुम्हारे लिए मैं कितना मेरे बीवी बच्चों को छोड़ के आया। Income, the word income is defined in Income Tax Act. The word income is defined in Income Tax Act. इधर देखो, आपके ही बुक में सेक्शन 224 पे क्या लिखा है बेटा? इनकम। 224 पे आपकी बुक में क्या लिखा है बेटा? Income. Under section 2 subsection 24, income can be legal और इलीगल। जजमेंट का नाम याद नहीं आ रहा। T A Qureshi judgment, Supreme Court. Income means receipt, but every receipt is not an income. Income means receipt, but every receipt is not an income. Income means receipt, but every receipt is not an income. Done? चलो बुक बंद करो, रिवाइज करेंगे।
बुक बंद करो, रिवाइज करेंगे, ठीक है। इसके बाद कॉस्टिंग का लेक्चर है अभिषेक सर का, एंड देन शाम में 5 बजे अकाउंट्स। यस, ओके, चलो हैव अ रिविजन। देखो क्या हुआ, आज हम लोग आए, आज हमने सबसे पहले समझा कि लॉ में जो amendment आते हैं वो amendment क्या किसी को सपना आता है कि amendment कर देना चाहिए? नहीं। तो हमने समझा लॉ कैसे वर्क करता है। लॉ मेकर, इधर देखो, law makers, law implementers, law interpreters. Law maker law बनाते हैं, इंप्लीमेंट करते वक्त दिक्कत आई तो इंप्लीमेंटर्स मेकर्स को बताते हैं अगले साल amendment करना है। फिर आपके और डिपार्टमेंट के बीच में हो सकता है डिस्प्यूट हो जाए चीजों को लेकर के, तो केस लॉज भी क्या करते हैं, अगले साल के लॉ का पार्ट बनते हैं। जब टी ए कुरैशी जजमेंट हुआ तब जाके अगले साल लॉ में अमेंड हुआ कि इनकम तो tax करेंगे हम, एक्सपेंसेस अलाउ, सो amendment इस तरह से बनता है, ठीक है। इसके बाद हम घुसे नेक्स्ट वर्ड के अंदर में टैक्सेस। टैक्सेस कितने प्रकार के होते हैं बेटा? दो, direct tax और इनडायरेक्ट tax. क्या direct tax पर्सनल इनकम पे देना पड़ता है? Yes. Indirect tax impersonal income पे देना पड़ता है? यस। direct tax कैसा नेचर का है? प्रोग्रेसिव। प्रोग्रेसिव मतलब higher the income higher the tax. IDT कैसा है बेटा? रिग्रेसिव। सब लोग रिवीजन में साथ दो, बैग वैग सब छोड़ दे, रिवीजन में ध्यान दे। देखो घर जाके पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मेरी गारंटी। रिग्रेसिव बेसिस, रिग्रेसिव बेसिस मतलब इनकम से कोई लेन देन नहीं, सबके लिए सेम, यस और नो, राइट। इसके बाद में tax में क्या सिर्फ tax कलेक्ट होता है? नहीं, tax also include surcharge and cess. क्या सरचार्ज सिर्फ तभी एप्लीकेबल होता है when the income exceed a prescribed limit? HEC is applicable even if there is a tax? Yes. Okay, so every year 1961 का लॉ हम 2023 में पढ़ रहे हैं। Why? Because of budget. Budget से क्या आते हैं? amendment. Budget कितने तारीख को आता है? 1 फरवरी। कौन प्रेजेंट करता है? Finance minister, as per fiscal responsibility and budget management act. In the year of election एक Budget की दो Budget, अदरवाइज एक Budget आएगा। Budget में amendment आते हैं, यस और no? Amendment is nothing but proposed change. IDT के amendment कब से एप्लीकेबल होते हैं? उसी रात से। डीटी के amendment कब से एप्लीकेबल होते हैं? First day of next year, and hence act 61 rules 62। याद आएगा ब्रो? हाँ, इसके बाद हमने सेक्शन पढ़ा था, act will be called as income tax act 1961, it is applicable to whole of India. India extend up to 200 nautical miles. वहां से घुसे सेक्शन 4 में। सेक्शन 4 का पहला वर्ड लिखा था इनकम। हम इनकम ढूँढने निकल गए, इनकम को हमने डिस्कस किया। अब तक सिर्फ दो वर्ड पढ़े, इनकम डिफाइंड है, डेफिनेशन नहीं पढ़ी, हाँ, पर इस बारे में डिस्कस कर दिया। Income tax has nothing to do with legal और इलीगल। इस पे हमने एक जजमेंट समझा, T A Qureshi judgment. Is this done? Thank you, bye बोलो बच्चों। Any student any kind of doubt please come. Online वालों आपके कोई डाउट है प्लीज आस्क। सचिन लिख रहा है आई लव यू। ओके बेटा, आई लव यू टू।
वो अभी पाकिस्तान में जो इंसिडेंट हुआ इमरान खान का सर, उसको जो गिफ्ट मिला था, उस, उसने उसके पास थे तब तक कुछ नहीं था, लेकिन उसने बेचे तो उसको उसने tax नहीं भरा, इसलिए वो जेल।
में गया ना सर, सर फिर जो गिफ्ट आया है तब तक वो इनकम नहीं है, लेकिन हम जब बेचेंगे तब इनकम कंसिडर।
हम्म, नहीं, इंडिया का लॉ ये है, कहता है कि the moment gift is received it's an income. Sir मजा आ गया, thank you
sir आपने बोला ना
sir. Illegal income दिखाया नहीं तो क्या होगा? दो दिन रुक, दो, दो दिन रुक, दो दिन में समझाता हूँ इलीगल इनकम दिखा नहीं तो क्या होगा। दो दिन बाद का कंसेप्ट है।
सेस का डिवाइड होता है कि सिर्फ सेंटर?
सेस ना डिवाइड होता है ना सेंटर के पास रहता है, उसको सिर्फ सेंटर के पास रखा जाता है। जिस पर्पस है उस पर्पस के लिए यूज किया जाता है, तो उसका डिवीजन का कोई लेन देन ही नहीं है।
सेस फिक्स परसेंटेज का होता है।
सेक्स फि-, अ, सेस फिक्स परसेंटेज का होता है 4%।
सर आपने बोला ना वो लोग मोदी गवर्नमेंट ने चेंज बड़ा गेम खेला, सरचार्ज इंक्रीज कर दिया, पर ये फिर डी डी इंसेंटिवाइज करेगा ना इनकम जो एच एन आई है, मैं अब ज़्यादा कमा रहा हूँ, मैं बोलूँगा यार ये सरचार्ज चार्ज कर रहा है तो रहने दे, फिर ऐसे
बिल्कुल ऐसा होगा, पर जो इतने हाई इनकम अर्न कर रहे हैं, लॉजिकली सोच के देखिए ना, उनको फर्क भी पड़ रहा है क्या इससे? एक एक्स्ट्रा परसेंटेज देने से उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा।
फ्रॉड भी पड़ेगा ना।
सेक्शन 298 एक्सप्लेन करूं। सेक्शन 298 के अंदर में सेंट्रल गवर्नमेंट के ने पावर दिया है सीबीडीटी को कि वो जनरल या स्पेशल ऑर्डर निकाल करके जहाँ लॉ को इंप्लीमेंटेशन डिफिकल्टी आ रही है वो इंप्लीमेंटेशन कर सकते हैं, उसको वो इंप्लीमेंटेशन कर सकते हैं। हाँ जी,
आपने बोला कि इनकम इलीगैलिटी केस के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, बट सर आप जब आप tax करवाओगे तब तो वो लोग पूछते हैं ना सर कि आपका इनकम कहाँ से आया सर,
पूछेंगे ना, अगर मान लीजिए मैंने बोल भी दिया Income Tax डिपार्टमेंट को कि मैं भैया जुआ खेलता हूं उससे पैसा आता है, तो income tax department max to max क्या कर सकता है? सिर्फ पुलिस को बता सकता है।
फिर वो उस पर tax पर फिर tax नहीं लेंगे ना, बट जब आप अभी आपने बोला कि पुलिस को जाके बोलेंगे तो फिर वो आपके इनकम फिर खत्म हो गया ना उधर।
They can not take action, no. क्यों?
It is not it
अरे भाई एक मिनट, वो पुलिस को जाके बता भी देंगे मेरी जो इनकम है वो तो पिछले साल की है ना जिसमें मेरे को अभी tax भरना है, और जो करंट ईयर की इनकम आएगी हम उसको करंट ईयर में डील करेंगे।
और जो करंट ईयर के अंदर
मान लीजिए अगर इनकम एक लिमिट के ऊपर जा ही नहीं रहा, हम इस साल tax नहीं देंगे, फिर पुलिस कार्रवाई होगी, सब होगी, सब होगी, चलते रहेगा। बाहर आऊँगा फिर वापस कभी ना कभी तो कुछ करूँगा।
tax वो
बिल्कुल, अगर इनकम कमाई है और लिमिट से ऊपर है तो tax तो आएगा ना ब्रो। एक मिनट, सिर्फ कैमरे से हटना। और भी कुछ डाउट है? हाँ sir, what is advance tax? आगे आएगा, प्री मेच्योर क्वेश्चन है।
सर,
एक, एक मिनट, यहाँ पे जितने मैं सबके सवाल के जवाब दूँगा, एक मिनट रुको सिर्फ। Sir Telegram group, Telegram group कल रात में बनाया है, बहुत सारे बच्चे ज्वाइन किए हैं, ऑलरेडी टेलीग्राम ग्रुप बन चुका है। हाँ जी,
सर, Income Tax के टाइम माइनर मैटर करता है अगर वो 18 से नीचे है तो।
कल डिस्कस होगा। क्या माइनर को भी Income Tax लगता है क्या? कल डिस्कस होगा Person की डेफिनेशन में।
सर वेल्थ tax और सेस में क्या फर्क है? सेस को जस्टिफाई क्यों करते
नहीं, वेल्थ tax जो लगता था वो आपकी प्रॉपर्टी का वैल्यू अगर उस लिमिट से ऊपर जाता था तो लगता है। सरचार्ज आपकी इनकम लिमिट के ऊपर, सेस स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज होता है ना सरकार का, तो सरचार्ज अगर इनकम एक लिमिट के ऊपर जाता है, इसका आपकी प्रॉपर्टी से कोई लेन देन नहीं है।
सरचार्ज।
अगर इलीगल इनकम पर tax लगता है पर इलीगल इनकम कोई दिखाएगा ही क्यों?
सर इलीगल इनकम कोई दिखाएगा ही क्यों, ऐसा नहीं होता। अगर नहीं दिखाया तो क्या होगा, ये हम tax रेट में डिस्कस करेंगे कि मान लो तुमने दिखाया नहीं पर Income Tax डिपार्टमेंट ने पकड़ लिया, होता है ना रेड, 200 करोड़ मिले, 50 करोड़ मिले, तो जब मिलेगा तो उस दिन क्या होगा वो डिस्कस करना है अपने को।
Sir,
इसको कहते हैं अनडिस्क्लोज्ड इनकम, आपके चैप्टर में लिखा है पीछे एंड में।
सर इमरजेंसी इलेक्शंस लग गए तो इंटरिम Budget फिर भी उन्हें प्रेजेंट करना पड़ता है क्या? बीच में इलेक्शंस हो जाते हैं ना पाँच ईयर के पहले ही, तो भी इंटरिम Budget प्रेजेंट करना ही पड़ता है।
हाँ हाँ, जनरली नहीं, फिर नहीं, उस केस में नहीं, पर ये एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट डिसाइड करती है उसको क्या करना है।
हाँ।
sir,
हम्म,
सर सर एक पूछना था, जो इलीगल इनकम है उसको तो जब अगर पता चला कि वो चोरी का है तो उसको तो पुलिस सीज कर लेंगे।
sir,
आप जितने लोगों का ये सवाल है ना कि इलीगल इनकम हुआ तो फिर इसको दिखाएँगे कैसे और tax कैसे करेंगे,
नहीं नहीं, दिखाएँगे की बात ही नहीं कर रहा, वो तो सीज हो जाएँगे ना, तो गवर्नमेंट के पास ही पैसा जा रहा है,
नहीं सीज करने का राइट नहीं है ना। इनकम मैंने कमाई है, मैक्स टू मैक्स तुम क्या ले सकते हो tax,
पूरा ले लेंगे ना, इलीगल है तो पूरा लेंगे, मर्डर किया है
काय को पूरा लेंगे, मैक्स रेट ऑफ tax लेंगे ना। आप पेनल्टी 100% लगाओगे, वो भी tax का, आप इनकम ही tax नहीं कर सकते ना।
तो tax गवर्नमेंट अलग से लेंगे,
मैंने जितना कमाया वो पूरा दे दे, मैं क्या बोलूँगा भाई मैं मेरा घर परिवार कैसे चलाऊं, मैंने बैंक लोन पे लिया है।
तो चोर भी बोलेगा ना, फिर तो चोर भी बोलेगा मैंने चोरी कमाने के लिए किया है, मैं नहीं देता देना।
हाँ तो ये उसका प्रोफेशन है ना, पुलिस देखते बैठेगी ये कि उसको जेल में डालना है, उसका ये एक्टिविटी बंद कर दो, ये पुलिस देखते बैठेगी। Income tax में हम ये देखेंगे अगर ये इनकम है तो हम इसको tax कर देंगे
sir, custom duty में जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट आता है वो सभी वाया रहता है, मतलब जो शिप में हो रहा है, जो एयर से हो रहा है, वो सभी में
सब जगह पे, मतलब रोड से भी हो रहा है, मान ले ट्रक लेके आ रहे हैं तो उस पर भी है।
उसमें
सर ये इंटरिम Budget एक बार दोबारा बता दो क्या था इसमें?
जिस साल में बेटा इलेक्शन होते हैं, अब फरवरी जैसे 2024 में इलेक्शन होगा तो फरवरी में एक Budget लाना है, वो तो कस्टम है वो लाएँगे ही, पर वो इंटरिम Budget होगा, ठीक है। अब जून में इलेक्शन हुआ, फिर नई सरकार आई, अब नई सरकार फिर से एक बार सेशन लेती है और उसमें बनता है, वो होता है फाइनल Budget।
तो फाइनल Budget एक ये तो अलग आता ही आता है और एक ये भी आता है,
ये तो सिर्फ in the year of election है 2024, 2025 में ये थोड़ी ना होगा, 2025 में तो सिर्फ फाइनल Budget ही आएगा ना।
मतलब 2024 में ये नहीं आएगा।
2024 में ये आएगा आफ्टर इलेक्शन।
अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है।
डेट देख, फरवरी से जून, जुलाई से आगे या मार्च होना चाहिए, जुलाई अगस्त में आएगा, फ्रॉम मार्च।
एफ आर
एक मिनट,
अगर इम्प्लीमेंटेशन में, अ, आप इम्प्लीमेंटेशन के बाद आपको समझ में आया कि एक्ट में कुछ फॉल्ट है तो फिर इंटरप्रेटर का क्या काम, काम क्या रहेगा?
में फाइनल Budget इलेक्शन
नहीं अंडरस्टैंड, क्योंकि जो आपने लॉ लेके आया उसमें मेरे को भी तो डिस्प्यूट हो सकता है ना। जैसे आप आगे चल के कई जगह पे देखेंगे कि आप लॉ लेके आ गए पर आपका ये जो लॉ है मेरे डिस्प्यूट पे है। फॉर एग्जाम्पल कंपनीज एक्ट ने कहा सीएसआर एक्सपेंडिचर इनकर करना है, ठीक है। अब मैंने खर्चा किया क्योंकि कंपनीज एक्ट बोल रहा, अब मैंने खर्चा कर दिया कंपनीज एक्ट बोल रहा तो मैंने पीएनएल को डेबिट कर दिया। Income tax डिपार्टमेंट वाला बोलता है ये बिजनेस का खर्चा है ही नहीं, मैं क्यों अलाउ करूँ, ये बिजनेस का खर्चा थोड़ी ना, मैं क्यों अलाउ करूँ। तो इस बात के डिस्प्यूट को लेकर के तुम जा सकते हैं। आप बोलोगे दर्शन सर बोल रहे हैं करना है, विजय सर बोल रहे हैं नहीं करना है, मैं करूँ क्या, मेरे को ये क्लियर करो।
मतलब interpreter as a medium act करता है कि
डिफरेंट डिफरेंट ओपिनियंस प्रेजेंट करके फिर उससे फाइनल डिसीजन पे आता है।
बिल्कुल बिल्कुल
अच्छा, और आपने बोला कि जैसे Income Tax के, अ, जो लीगल है या नहीं है इनकम, ये Income Tax के डिपार्टमेंट का काम नहीं है, उनका काम सिर्फ tax लगाना है, जो उस पर लीगल एक्शन लेना है वो दूसरा डिपार्टमेंट है।
बिल्कुल, वो पुलिस देखते बैठेगी, ये हमारा काम नहीं है। लीगल इलीगल वाला मैटर पुलिस हैंडल करते बैठे।
और, अ,
हम्म
सर एफआरबीएम से Budget आता है, Budget से amendment, amendment income tax act के एक्ट से,
हम्म amendment जब आता है, ये डिस्कशन हो करके ये फाइनेंस एक्ट का पार्ट बन जाता है।
तो Income Tax एक्ट और फाइनेंस फाइनेंस एक्ट में क्या डिफरेंस है, मतलब वर्किंग क्या है उसका?
इट फाइनेंस एक्ट में जो amendment होते हैं वो Income Tax का पार्ट बनते हैं।
और
सो Budget में चेंजेस आए, ये चेंजेस जैसे ही अप्रूव हो गए, it became part of finance act. Finance act में से रिलेवेंट जगह पे ये Income Tax में इंसर्ट किया जाता है।
सर आपने अभी कुछ बोला कि यहाँ पे मार्च आएगा, कहाँ?
अरे भाई जुलाई से मार्च तक चलेगा ना, तू वापस समझ इधर आ। 1 फरवरी 2024 एग्जिस्टिंग मोदी गवर्नमेंट चल रही है, पर 1 फरवरी 2024 को Budget तो लाना ही पड़ेगा बेटा। निर्मला सीतारमन जी इस Budget को प्रेजेंट करेगी। अब जिस साल इलेक्शन होगा, प्रधानमंत्री के इलेक्शन जून तक के खत्म होते हैं, मार्च से चालू होके जून में खत्म हुए, सपोज मोदी जी वापस आए, अब नई गवर्नमेंट ये भी तो अपना पार्लियामेंट सेशन लेगी कि नहीं लेगी? तो ये जुलाई या अगस्त में होता है, ये अपना नया सेशन लेंगे। जो इंटरिम Budget बना यहाँ पे, ये फरवरी से लेकर के कब तक चल रहा है? जुलाई तक के चल रहा है। अब जुलाई में पहली बार गवर्नमेंट बन के आएँगी, मोदी जी बोलेंगे हमारे को इतना जन प्रतिसाद मिला ये वो, तो अब जो नया फाइनेंस मिनिस्टर आएगा, क्योंकि नई सरकार में फाइनेंस मिनिस्टर बदल भी सकता है, अब नया Budget प्रिपेयर होगा, वो जुलाई से लेके कब तक चलेगा? मार्च 2025।
मार्च तक चलेगा, ठीक है।
अब समझ में आया गेम?
नहीं वो मेरे को लगा आप कह रहे हो कि मार्च लिखो उसकी जगह।
ठीक है।
ठीक है ठीक है।
अब 1 फरवरी 2025 जो भी नया फाइनेंस मिनिस्टर है एक और Budget प्रेजेंट कर देगा। इस साल दो Budget आए क्योंकि सरकार बदल सकती थी। अब ये सरकार तो अगले 4 साल रहेगी रहेगी
तो फिर ये सिर्फ गैप की वजह से होता है ना, जो इलेक्शन के गैप, गैप है और फाइनेंशियल ईयर के गैप है इसके।
सर मेरा मेन मुद्दा ये था, वो जो दस रुपए की पतंग करी थी आपने, चार रुपए में उसमें कॉस्ट थी और छः रुपए आपने इनकम बताया, वो तो प्रॉफिट हुआ ना।
बस। हम्म हम्म
इनकम कहाँ से?
profit, profit is considered as income only. कल समझेगा, वही बता रहा हूं।
दस तो इनकम हुई ना,
10 ग्रॉस रिसीट हुई, दस, 10 रुपए तूने रिसीव किए पर 4 खर्चा भी तो किए। तेरे को बोलेंगे 10 पे tax दे, तू क्या बोलेगा? 1 मिनट, 4 मेरे खर्चा भी हो उसको भी कंसिडर करो। इनकम सेल्स पे मेरा tax मत करो, इनकम पे tax करो मेरे।
मतलब income is not profit.
The income tax, the income tax is a difference between receipt minus cost, income.
ये सार्थक फेयर है क्या?
पे लगाते हैं जो जो वो जो एच एन आई रहते हैं उनके रेगुलर इनकम जो साल में आता है उस पे लगाते हैं या सिर्फ कैपिटल गेन पे?
क्या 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 वापस बोल।
जो कैपिटल गेन आपने अभिषेक सर का एग्जांपल लिया, उनको सरचार्ज वो होगा, वो सिर्फ कैपिटल गेन पे ही सरचार्ज लगता है, जो एच एन आई से उनको
हाँ, सरचार्ज का कंसेप्ट अभी हमने डिस्कस ही नहीं किया, दो दिन लगेंगे वहाँ पहुँचने के लिए।
फिर वो सरचार्ज प्रिस्क्राइब लिमिट के आगे गया इनकम उस पे लगता है या पूरे।
मैं समझा रहा हूँ बेटा, मैं समझ गया तेरा सवाल क्या है। Hold on, very early question है, सरचार्ज वर्ड पढ़ा है सिर्फ।
Sir law sir law implementer और लॉ इंटरप्रेटर में क्या डिफरेंस है?
<coughs> एक लॉ को लगाता है, दूसरा अगर लॉ के इंप्लीमेंटेशन में कोई इशू है, जैसे कोर्ट, लॉ बनाने वाले अथॉरिटी हो गई एमओएलजे, उसने लॉ बना के रख दिया, तो कोर्ट की जरूरत ही क्यों है? क्योंकि Assessee का ओपिनियन लॉ मेकर से मैच नहीं कर रहा, तो वो कोर्ट में रिलीफ मांगने जा रहा कि ये जो लॉ है ये गलत बनाया तुमने। जैसे अगर तू देखेगा ट्रांसजेंडर्स, अब तक के हम सिर्फ दो ही कम्युनिटी रखते थे, मेल और फीमेल। अब इस लॉ से किसको दिक्कत थी? जो थर्ड कैटेगरी।